हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। मेरा नाम है Himanshu Sangwan, आप देख रहे हैं Oye Padhle। आज की इस वीडियो में हम 7 मार्च 2022 वाला जो पीआरटी एग्जाम हुआ था, उसके जो डीओई वाला था, उसके हम रीजनिंग की और मैथ्स के क्वेश्चन सॉल्व करने वाले हैं। ठीक है, इससे देखो ये ऐसी लगातार सीरीज आती रहेगी, नेक्स्ट शिफ्ट का, नेक्स्ट शिफ्ट का, नेक्स्ट डे का, ऐसी आती रहेगी। इससे आपको क्या फ़ायदा होगा? पहला, आपको क्वेश्चन का तरीका पता लगेगा, कैसे अटेम्प्ट करते हैं, किस वे से क्वेश्चन को देखना है वो पता लगेगा। दूसरा, आपकी प्रैक्टिस होगी। ठीक है, और जिसको नहीं भी आती ना रीजनिंग या मैथ्स, वो ज़रूर देखना, बहुत ज़्यादा हेल्प होगी। जब आपकी पाँच छः दस वीडियो निकल जाएंगी ना, तब आपको अपने आप आइडिया लग जाएगा कि हाँ भाई सच में हेल्प हुई है। ठीक है, ये बात यहाँ पे ख़त्म। अब कमेंट में जो चाहता है कि ऐसी क्लासेस आती रहे, वो कमेंट में यस यस ऐसे कुछ भी कर देना कि हाँ भाई चाहिए, वो लिख देना, ताकि मुझे पता लग जाए कितने बच्चों को चाहिए। दूसरी चीज, जिसने भी पूरी क्लास ली आखिरी तक, जिसने भी पूरी क्लास ली आखिरी तक, वो भाई कंप्लीटेड लिख देना। ठीक है, कंप्लीटेड। ठीक है, ये बात हुई खत्म। चलिए अब स्टार्ट करें। ठीक है भाई, चलो आ जाओ। देखो ये है भाई हिंदी का पेपर है, ये हिंदी क्वेश्चन पेपर है। मैं हूँ इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट, ठीक है, और आप में से काफ़ी सारे भी होंगे। तो भाई इंग्लिश वाले हिंदी में काम चला लेते हैं, पर हिंदी वाले इंग्लिश में चलाना मुश्किल हो जाता है। ठीक है, तो मुझे जो मिला, मुझे हिंदी वाला क्वेश्चन पेपर मिला ये। अगर आपके पास इंग्लिश का हो, आप वो मेरे पे भेज देना, नीचे टेलीग्राम आईडी होगी वहाँ भेज देना, तो अगले बार वो सॉल्व करवा देंगे। ठीक है, और ऐसी कोई भी भाई जो इंग्लिश मीडियम में कोई भी की दिक्कत नहीं आने वाली, साथ के साथ मैं बताता हुआ चलूँगा, तो बिल्कुल टेंशन फ्री रहना। ठीक है, आपको क्या करना है, जब क्वेश्चन मैंने दिखाया, वीडियो पॉज करनी है, वीडियो पॉज करने के बाद खुद से ट्राई करना है, अगर ना आए फिर मेरा सॉल्यूशन देखना है। ठीक है, और भाई वीडियो हम थोड़ा सा फास्ट करेंगे ताकि आपकी स्पीड आपको पता भी लग जाए स्पीड में कैसे सॉल्व करना है, प्लस आपको समझ भी आ जाए। ठीक है, चलो पहला क्वेश्चन देखो, <clears throat> कितने अध्यापक छात्र हैं। अध्यापक वाला देखो, अध्यापक का ये डब्बा है, दिख रहा है, एक बार दो सेकंड रुकना बस। ठीक है भाई, अध्यापक का ये डब्बा है। उसके बाद छात्र पूछा हुआ, छात्र, छात्र का डब्बा कौन सा, छात्र का ये वाला डब्बा। ठीक है, इन दोनों में ओवरलैप कौन सा कर रहा है, ये वाली चीज है। ठीक है, तो 48 और 12 60 आ जाएगा। अब कुछ बच्चे बोलेंगे सर 48 क्यों नहीं आया? बेटे 48 जब आता जब पूछा होता कितने अध्यापक सिर्फ छात्र हैं। ठीक है, 48 कब आता जब पूछा होता कितने अध्यापक सिर्फ छात्र हैं। अब पूछा हुआ है कितने अध्यापक छात्र हैं, तो सिर्फ छात्र भी ये वाला भी आ जाएगा, और कितने अध्यापक जो छात्र और कक्षा भी हैं, तो ये 12, तो ये सारे बताएंगे हम, ठीक है, मिला के, तो 48 और 12 60 ये बताएंगे, तो इसका आंसर आएगा 60। ठीक है, चलो भाई अगला आ जाओ।
देखो कुछ पी क्यू है मतलब some P R Q, some P R Q, ठीक है, और सभी पी एन है मतलब ऑल पी आर एन। इसको मैं पचास सौ, अगर आपको नहीं आता वो आप सीख जाओगे, नहीं तो एक अलग से वीडियो बना देंगे इसकी सिलोगिज्म वाली, क्योंकि दो तीन सवाल तो पक्का हंड्रेड परसेंट श्योर है, आते ही आते हैं। तो उसके अगर आपने वो एक बार देख ली तो उसके बाद आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे उससे भी। देखो सम पी आर क्यू, पी कितना है, अगर सम आता है ना, देखो ये सम आ गया यहाँ पे, तो दोनों की वैल्यू पचास पचास होती है। आपको अभी शायद समझ ना आए पर एक बार देख लो, क्योंकि जब वो क्लास आ जाएगी जब आपको पूरा क्लियर हो जाएगा, ठीक है। ऑल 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 जब आता है तब वैल्यू होती है सौ पचास, ठीक है। ये तो हमारे थे कथन, मतलब बेसिकली स्टेटमेंट्स थी। कंक्लूजन देखो, सभी क्यू एन है, ये है कंक्लू, ये है कंक्लूजन्स। क्या लिखा हुआ है, ऑल क्यू आर एन है ना, और some some P are not Q, ठीक है। तो ऑल का क्या बताया मैंने, सौ पचास, सौ पचास, और पी सम नॉट का होता है पचास सौ, सम नॉट का होता है पचास सौ, तो ये पचास, यार चल क्यों नहीं रहे, ठीक है। अब देखो भाई, पहले देखो ऑल क्यू आर एन, तो रिलेशन कहाँ बिठाना है, ये दोनों में है ना, ये दोनों में। तो क्यू एन कॉमन, देखो कॉमन क्या है, कॉमन पी है। अगर इनमें से, इन दो पी में से अगर एक पी की वैल्यू सौ हुई तो रिलेशन बैठ जाएगा। देखो इसकी वैल्यू पचास है, इसकी वैल्यू सौ है, एक की वैल्यू सौ है, रिलेशन बैठ जाएगा। तो क्यू की वैल्यू पचास, एन की वैल्यू पचास। अब देखो यहाँ पे क्यू की वैल्यू कितनी होगी, सौ होगी ना, तो मीन्स ये गलत हो जाएगा। यहाँ पे क्यू की वैल्यू सौ होनी चाहिए, अगर उसकी वैल्यू सौ है तो नीचे आके पचास हो सकती है, बट उसकी पचास है तो बढ़ नहीं सकती। मीन्स बेसिकली ये बात है कि क्यू के पास पचास रुपए हैं, पर नीचे आके क्यू के पास सौ रुपए नहीं हो सकते, ठीक है। अभी फिर से बता रहा हूं, शायद समझ ना आए, एक सिलोगिज्म, सिलोगिज्म की क्लास ले लेंगे, उसके बाद बिल्कुल टॉपिक क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा, ठीक है। यार आपको दिख नहीं रहा का, ठीक है अब दिख रहा होगा। उसके बाद देखो some P are not Q, some P are not Q, P कहाँ है, और अब देखो स्टेटमेंट देखो, ये नेगेटिव स्टेटमेंट है। कभी भी दो पॉजिटिव स्टेटमेंट से नेगेटिव, ये पॉजिटिव स्टेटमेंट है, ये भी पॉजिटिव स्टेटमेंट है, कभी भी दो पॉजिटिव स्टेटमेंट से एक नेगेटिव स्टेटमेंट नहीं बन पाएगी, दूसरा भी गलत है। तो दोनों ही निष्कर्ष, कोई भी निष्कर्ष अनुसरण नहीं करता है, ये बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है भाई। इसकी पीडीएफ तुम्हें मिल जाएगी टेलीग्राम पे, तो भाई सारे के सारे टेलीग्राम जो चैनल है वो ज्वाइन करना, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। इसकी जितनी भी पीडीएफ है, ये मार्क्ड वाली भी मिल जाएगी, ये मार्क्ड वाली भी आपको दे देंगे, ठीक है। आगे देखो, पाँच, चौदह, पच्चीस, पैंतालीस, आठ, उन्नीस, ग्यारह। अब देखो इसमें ना काफी सारे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि किस साइड से सॉल्व करें। तो सबसे पहली पहली बात कि बड़े नंबर, बड़ा नंबर देखो कहाँ कहाँ दिख रहा है, ये पैंतालीस दिख रहा है, ये थर्टी नाइन दिख रहा है। तो मोस्ट प्रोबेबली इसमें वही है कि मोस्ट प्रोबेबली, पक्का नहीं है कि सॉल्व हो रहा है, एक बार चेक कर लो सॉल्व हो रहा है कि नहीं हो रहा, ठीक है। बट अगर ऐसे जैसे चार बक्से हैं ना, ये चार रोज हैं, अगर ऐसा आता है तो हमेशा मतलब हॉरिजॉन्टल वे में ही सॉल्व होता है, ठीक है। देखो पाँच, चौदह, पच्चीस, इनको ऐड करके देख लो एक बार, पच्चीस, पाँच, तीस, तीस और चौदह चवालीस, और चवालीस प्लस एक पैंतालीस, ठीक है। अभी पक्का नहीं है, अगला टेस्ट करते हैं। उन्नीस ग्यारह कितना, तीस, तीस आठ अड़तीस, अड़तीस और एक उनतालीस, ठीक है, बिल्कुल सही है। इकतालीस प्लस इक्कीस बासठ, बासठ और बारह चौहत्तर, और चौहत्तर प्लस एक कितना होता है, पिचहत्तर, है ना, ठीक है, इजी था बिल्कुल, ठीक है जी। आ जाओ, इसको दिख रहा था ना ऊपर वाला, ठीक है, बिल्कुल दिख रहा था शायद ना, मैं एक बार यार ये चेंज कर लेता हूँ मैं, ठीक है भाई। अब देखो भाई, जो भी इंग्लिश मीडियम वाले हैं कुछ भी दिक्कत नहीं आएगी, अभी देखो बताता हूँ, मुझे भी स्टार्टिंग में दिक्कत है बट नहीं आएगी। चलो देखो, बिंदु P बिंदु Q से 80 मीटर उत्तर में है, तो मतलब पहले Q, तो बिंदु P कितना, सॉरी, बिंदु P बिंदु Q से, बिंदु P, पहले बिंदु Q बना लो, बिंदु P बिंदु Q से 80 मीटर उत्तर में है, उत्तर मीन्स नॉर्थ में, ठीक है। Q is 80 metre north to the to Q, ठीक है, बिल्कुल सही है। बिंदु R, जो बिंदु R है बिंदु Q के 100 मीटर पूर्व में, मतलब 100 मीटर ईस्ट में है, ठीक है, ये भी बिल्कुल सही है। बिंदु S बिंदु R के 120 मीटर उत्तर में है, तो बिंदु R के जो बिंदु S है 120 मीटर उत्तर मतलब 120 मीटर नॉर्थ में, ठीक है। तो ये ऊपर ले जाओ क्योंकि ये तो 80 था, तो ये 80 तक ना जरूर इसको मार्क कर लेना, देखो ये 80 है तो यहाँ 80 तक मार्क कर लेना ताकि कैलकुलेशन आसान हो जाए, ठीक है। ये पहले करके चलना, बाद में अपने आप क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। 80 तो बराबर ही करते हैं, 40 ही पूरा 120 हो गया, ठीक है। उसके बाद देखो बिंदु एस बिंदु टी की, टी से 120 मीटर पूर्व में है, जो बिंदु एस है वो बिंदु टी के ईस्ट में है, तो बिंदु एस अगर बिंदु टी यहाँ कहीं हुआ, हुआ होगा तो बिंदु टी के बिंदु एस ईस्ट में है, ठीक है। कितने 120 मीटर, तो यहां तक 100 मीटर तो यही हो गए, ठीक है, और ये जो बचा ये 20 मीटर हो गया, 120 मीटर, क्लियर ये वाली बात भी। बिंदु टी बिंदु वी, देखो यहाँ पे चल रहे हैं, बिंदु वी बिंदु टी से 60 मीटर दक्षिण में है, 60 मीटर दक्षिण में बना दो भाई, देखो 40 तो ये वाला, अगर वो निकालो 40 तो ये वाला एरिया हो जाएगा यहां तक, है ना, ये चालीस हो जाएगा यहाँ तक। और उसके बाद यहाँ बीस और बनाएंगे एक्स्ट्रा। आगे बात समझ में देखो फिर चालीस तो ये हो गया है ना, और बीस ये हो जाएगा यहाँ तक। तो यहाँ क्या आ जाएगा, बिंदु वी। तो ये बिंदु वी, ये बिंदु क्यू। अब पूछा हुआ है बिंदु पी बिंदु वी से कितनी दूर तथा किस दिशा में है। तो भाई देख लो <clears throat> यहां से पहले यहां तक जाओ, तभी तो देखो ये डिस्टेंस निकालना है, एक बार कलर चेंज कर लो, ये डिस्टेंस निकालना है, निकालना है, बिल्कुल सही है। तो ये क्या चीज बन गई, ये क्या बन गया, राइट एंगल ट्रायंगल बन गया, ठीक है। ये चीज कितनी है, ये चीज यहां से उठा के सीधी यहां ले आओ तो ये बीस है, ठीक है। और ये इसकी बराबरी में है ना बिल्कुल, अगर आपने ढंग से बनाया होगा बिल्कुल सही बना होगा। तो ये भी बीस है, क्योंकि ये बीस है तो ये भी बीस होगा, तो ये बीस, ये बीस। डायरेक्शन कौन सी होगी, डायरेक्शन कौन सी होगी, यहाँ से यहाँ, ये कौन सी डायरेक्शन होगी। अगर ना समझ आए ऐसा बना लिया करो, नॉर्थ ईस्ट वेस्ट साउथ, ये डायरेक्शन कौन सी है, नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन है। तो पहले उत्तर पूर्व डायरेक्शन देख लो, उत्तर पूर्व, उत्तर पूर्व, ये बाकी दो गलत हो जाएंगे, ठीक है। <clears throat> अब इसका क्या निकाल लो, राइट एंगल ट्रायंगल का पाइथागोरस थ्योरम निकालो, बीस बीस, तो यहाँ पे आ जाएगा बीस रूट दो, ठीक है। और ये निकालने की जरूरत नहीं है, ये निकाल, एक बताता हूँ आपको, यहाँ देखो एक बार, ये निकालने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये देखो अगर कभी भी ना दो सेम चीज़ सेम आ गई ना, लाइक यहाँ पे एक आया एक आया, तो यहाँ पे रूट टू बनता है, बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे कुछ भी आएगा ना, यहाँ पाँच आएगा तो पाँच आएगा, तो यहाँ पाँच रूट दो बनता है, ठीक है। ये अभी बहुत सारी ट्रिक्स हैं जो आपको सिखानी है, जो आपको धीरे धीरे आएंगी, ये ऐसे बनता है, ठीक है भाई। तो ये बात याद रखना, निकालने की जरूरत नहीं है। ऐसे बहुत सारे जब बीच में क्वेश्चन आएंगे ना, आपको सारी चीजें सिखाते हुए चलेंगे, ठीक है भाई। यहाँ जाओ, देखो <clears throat> अगली फिगर बतानी है इसके मुकाबले की। देखो ये गोला यहाँ था, ये उठ के राइट में चला गया, चला गया। ये बक्सा यहाँ था लेफ्ट में, उठ के राइट में आ गया। तो ये बक्सा यहाँ पे उठ के कहाँ जाएगा, राइट में, और ये कहाँ जाएगा, यहाँ पे। तो मीन्स बक्सा कोने में, बक्सा कोने में एक जगह है, दूसरी जगह है, बिल्कुल सही है। तो ये दो जो बी और डी है, ये ऑप्शन तो गलत हो जाएंगे। उसके बाद देखो एफ पहले राइट में था, अब लेफ्ट में आ गया, तो माइनस पहले राइट में था, अब लेफ्ट में आ जाएगा। तो ऑप्शन कौन से, सिर्फ ए और सी ही बचे थे, तो माइनस लेफ्ट में किस में, ए ऑप्शन में, तो ये आ जाएगा, है ना, बिल्कुल सही है। चलो जी अगला आ जाओ। ये देखो सात बंदे हैं, L one, L two, L three, L four, L five, L six, L seven, ठीक है। वो एक सप्ताह के, जो कि मंडे से स्टार्ट होता है, मंडे से संडे तक विभिन्न चार दिनों पे कार्य पे जाते हैं, और उसके बाद नीचे दो ये कंक्लूजन दिए हुए हैं, बताना कौन सा सही है, मतलब ऑप्शन दिए हुए कौन सा सही है। चलो ऐसे क्वेश्चन के लिए देखो भाई, मंडे से संडे पहले ये बना लो सारे, सबसे आसान क्वेश्चन होते हैं ऐसे वाले, कुछ भी नहीं करना होता। देखो निकल बस जो चीजें बोली है वो भरनी होती है। Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Writing थोड़ी देख लेना, वो तुम देख लोगे, ठीक है। एक ही दिन में दो व्याख्यान, दो व्याख्यान मतलब दो बंदे, ये बेसिकली क्या करते हैं, इंग्लिश से हिंदी में कन्वर्ट करते हैं थ्रू गूगल ट्रांसलेट। तो जैसा छोटा मोटा ट्रांसलेट होता है वो डालते सीधा, ठीक है। तो एक ही दिन में दो बंदे नहीं गए, मतलब कि एक दिन में एक ही आदमी गया है। L1 तथा L2 के बीच, L1 तथा L2 के बीच में तीन व्याख्यान गए हैं, मतलब कि L1 और L2 के बीच में तीन बंदे गए हैं। तो अभी हमें पता नहीं कहाँ है, तो आपको साइड में लिखना होता है, ठीक है। उसके बाद देखो L1 L2 से पहले गया है, तो देखो L1 1 2 3 L2। अब हमें पता नहीं है कि इनके ये कहाँ कहाँ पे गए हैं, बस हमें पता है L1 L2 के बीच में तीन बंदे गए हैं, ठीक है। और ये भी पता है कि L1 L2 से पहले गया, तो ये कर, जो ये ऑर्डर करेक्ट है, तो ये बिल्कुल सही है, तो मैंने इसको बॉक्स में बंद कर दिया कि ये जो इन्फॉर्मेशन है बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद देखो L6 शुक्रवार को गया, शुक्रवार मीन्स फ्राइडे, तो L6 कहाँ गया, शुक्रवार को, बिल्कुल सही है। L3 L7 से पहले गया है, बस ये बताया गया है कि L3 L7 से पहले गया है, ये नहीं बताया गया कि जस्ट पहले है। इस बात का इन पजल्स में जरूर ध्यान रखना। ये बताया गया है, गया है कि L3 L7 से पहले गया है, बट ये नहीं बताया कि जस्ट पहले गया है। वो लिखा रहेगा कि L3 L7 से जस्ट पहले गया, वो सारा लिखा रहेगा, इंग्लिश में हिंदी में जैसा भी, मैं लैंग्वेज शायद कन्वर्ट ना कर पा रहा हूँ, पर लिखा रहेगा वो आपको। बट अभी सिर्फ ये बताया गया कि L3 L7 से पहले गया, वो कभी भी हो सकता है, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल जैसे संडे को L7 गया, तो जरूरी नहीं कि सैटरडे को L3 ही जाए, जरूरी नहीं, जा भी सकता है, जरूरी नहीं है, ठीक है। L4 L6 के बाद ही गया है, L4 L6 के बाद ही गया है, ये नहीं पता कब गया है, जस्ट बाद गया है कि उसके और दो तीन दिन बाद गया है, वो सारा अभी कंफर्म नहीं है। L5 तथा L6 के बीच में दो व्याख्यान दिए गए हैं। अब देखो L5 और L6 के बीच में दो बंदे गए हैं, तो L6 तो ये रहा, L6 ये रहा, तो अगर L6 को अगर मैं एक दो, तो आगे नीचे जगह तो नहीं बची L5 के लिए, तो मतलब यहां तो L5 नहीं गया, तो अगर L5 यहां गया होगा तो दो बंदे की जगह एक दो, बिल्कुल सही है, लिखा हुआ ना L5 तथा L6 के बीच में दो बंदे गए हैं, तो L5 L6 के बीच में दो बंदे गए हैं। अब आपसे कुछ, आप में से कुछ बोलेंगे कि सर L6 बना दिया और ये दो जगह, तो L5 को मंडे को भेज दो, ऐसा नहीं होता। इन पजल्स में जो स्टार्टिंग स्टार्टिंग डे दे दिया इन्होंने, बोला ना मंडे से सोमवार से रविवार, तो इसमें आप बैक नहीं आ सकते, ठीक है। जैसे आप बोल रहे हो संडे के बाद सीधे मंडे को सर, सर रख दो L5 को, ऐसे नहीं रख सकते, ठीक है।
क्लियर बात, एल फाइव और एल सिक्स की जगह क्लियर। अब देखो ये वाली जगह देखो, एक दो तीन चार पाँच, पाँच की जगह चाहिए। अगर मैं एल वन को यहाँ रख दूं तो बीच में तीन बंदे, एक दो तीन, देखो एल वन को मैं अगर यहाँ रख दिया मैंने एल वन को, ठीक है, तो एक दो तीन, यहाँ पे एल टू आना चाहिए, बट यहाँ पे एल सिक्स पहले से है, ठीक है। तो एल वन को अगर मैंने यहाँ रख दिया, या मैंने एल वन को रख दिया तो एक दो तीन, तो एल टू यहाँ रखा जाएगा, बिल्कुल सही है। इसके अलावा और कहीं अगर एल वन को आपने यहाँ पे रखना चाहा तो नहीं बनेगा, एक दो तीन, एल टू की जगह नहीं बचेगी, है ना, ठीक है। तो बात समझ आएगी, एल वन को कहाँ रखना पड़ेगा, एल वन को रखना पड़ेगा वेनसडे, बिल्कुल सही, एक दो तीन, और यहाँ पे आ जाएगा एल टू। बात होगी क्लियर। अब क्या लिखा हुआ है, ये देखो एल फोर एल सिक्स के बाद गया है, तो एल सिक्स के बाद जगह एक ही बची है सैटरडे वाली, तो यहाँ एल फोर गया होगा, एल फोर गया होगा, ठीक है भाई। देखो पहली बार इस मतलब थोड़ा टैब सा है ये, इसमें पढ़ा, पढ़ा रहा हूँ, तो थोड़ी सी आ, क्या बोलते हैं राइटिंग या फिर कुछ कंजस्टेड हो सकता है, तो पहली बार में थोड़ा हैंडल कर लेना, ठीक है। इसके बाद देखो अब क्या सारी चीज़ें भर चुकी हैं, बस ये देख लो एल थ्री एल सेवन से पहले गया है, तो एल थ्री और दो जगह बची है, एक ये जगह एक ये जगह, तो एल थ्री पहले जाएगा, एल थ्री और एल सेवन, ठीक है। तो एक बार रब करके ढंग से बना दूं या फिर, ठीक है, देखो ये है एल थ्री यहाँ पे है, एल फाइव यहाँ पे है, एल वन यहाँ पे है, एल सेवन यहाँ पे है, एल सिक्स, एल फोर और L five, L two sorry last में एल टू है भाई, देख लेना। अब देखो एल सेवन गुरुवार को गया है, एल सेवन कहाँ है, एल सेवन ये थर्सडे गुरुवार ही कहते हैं, थर्सडे को गुरुवार ही कहते हैं, तो पहला बिल्कुल सही है। एल टू तथा एल फाइव के बीच में तीन व्याख्यान कहे गए हैं, मतलब कि तीन बंदे गए हैं, एल टू तथा एल फाइव, एल टू कहाँ गया, एल टू तथा एल फाइव के बीच में तीन व्याख्यान, एक दो तीन चार, चार आई हैं, तो दूसरी स्टेटमेंट गलत, तो पहला ही सही है बस, तो केवल एक, केवल एक, ठीक है भाई, इसका आंसर आ जाएगा केवल एक। क्लियर है, चलो आगे जाओ। दिए गए वेन डायग्राम में, वेन डायग्राम दिया हुआ दिख रहा है, ठीक है जी। बच्चे, बच्चे जो ना ही आदमी है ना ही औरत है की संख्या पिचासी है, ठीक है। क्वेश्चन देखो क्या अच्छा दिया हुआ है, बच्चे जो ना ही आदमी है ना ही औरत है की संख्या पिचासी है। देखो बच्चे, ये रहा बच्चे का सर्कल, ठीक है, ना ही आदमी ये तो लेना ही नहीं है तो कट जाएगा, और ना ही पुरुष ये भी कट जाएगा, तो बचा कितना, पिचासी, ये बिल्कुल सही है पहला तो। आगे बात क्लियर, बात क्लियर हुई कि नहीं? महिला वाला और पुरुष वाला काटना ही है पूरा, जब कॉमन है सारा काटना है, इसे काटने के बाद बचा गया पिचासी।
पहला सही है, ठीक है। दूसरा देखो, औरत की कुल संख्या 311, औरत का ये वाला पूरा है, औरत का 128 और 78 कितना हो गया, 128 और 78, बहत्तर और 206, ठीक है, 206, 206, 71 और 24 पिचानवे है ना, तो एक जीरो तीन सौ एक आ रहा है, तो 311 तो नहीं है, तो कौन सा, बस पहला सही है, तो केवल एक। भाई बिल्कुल सही है, आ रहा होगा समझ में, ठीक है। अब ये देखो 150 का जिसको आता है वो जरूर कर देना भाई, जिसको जिस तरीके से आता है ना वो उसी तरीके से करना, ठीक है। जो 150 का ये उनके लिए बहुत काम आएगा, जिनको नहीं आता और उनके लिए एक क्लास आ जाएगी सिलोगिज्म की जो भी है। देखो कुछ पी टी है, some P R T, some P R T, some P R T यही है, सम में 50-50, मतलब कि इन दोनों के पास 50-50 रुपए हैं और सम वाली स्टेटमेंट पॉजिटिव होती है। Some T R S, some T R S ये भी 50-50 क्योंकि सम वाली स्टेटमेंट है। कोई भी जे पी नहीं है, no J R P, no में दोनों सौ सौ। भाई ये ना स्टार्टिंग में तुम्हें शायद कंफ्यूजिंग लग सकता है, बट एक बार कर लोगे कभी भी गोले बनाने की जरूरत नहीं पड़ेगी और दो सेकंड में आंसर आएगा, ठीक है। कुछ एस जे नहीं है, कुछ एस जे नहीं है, ठीक है, <clears throat> मतलब कि some S are not J, तो वैल्यू कितनी 150 होनी चाहिए इनकी। ये फिलहाल के लिए स्किप कर दो ये वाला पोर्शन, जिसको इसमें समझना है ना वो अगले क्वेश्चन पे चलना, ठीक है। ये फिर से बता रहा हूँ, थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स स्टार्टिंग में लग सकता है। चलो 150 मतलब कि एस और जे में जिसको आता है भाई वो अपने हिसाब से करना। Some S R J, <clears throat> some कुछ एस जे नहीं है, some S are not J, तो वैल्यू होती यार, सॉरी यार मैं स्टार्टिंग में ना थोड़ा सा इसमें दिक्कत आ रही है, मैं कुछ गलत लिख जाऊँ ना तो भाई एक बार कमेंट करके बता देना, अगर मैं किसी क्वेश्चन का गलत थोड़ा आंसर लिख दूँ तो बता देना कमेंट करके, ठीक है। यार देखो एक काम करो, फिर तुम एक काम करो, <clears throat> चलो फिर कर ही लो इसको। चलो some S are not J मतलब कि पचास सौ, सम टी आर नॉट कुछ टी जे नहीं है, some T are not J पचास सौ, पचास टी की वैल्यू सौ जे की वैल्यू, कुछ जे टी नहीं है तो पचास जे की वैल्यू, सौ टी की वैल्यू। <clears throat> अब देखो पहला क्या रिलेशन है एस और जे के बीच में, एस और जे के रिलेशन में कैसे बैठेगा, एस और जे, देखो एस ये रहा, जे ये रहा, पर इनमें कॉमन पी इधर है या टी है, तो पहले क्या करना पड़ेगा, एस से टी से टी मिलाना पड़ेगा, फिर पी से पी मिलाना पड़ेगा। यार आपको भी समझ नहीं आएगा, मैं कैसे बताऊँ भी आपको इसको भाई, तुम ना चलो अभी आपने कर लिया, अगर आंसर मैच करवाता हूँ उसके बाद फिर से एक क्लास ले लेंगे इसकी बढ़िया सी, फिर कर लेना, ठीक है। तो भाई <clears throat> इधर देखो एस की वैल्यू पचास है, एस की वैल्यू पचास, जे की वैल्यू सौ, एस की वैल्यू पचास जरूर है, एस की वैल्यू जे की वैल्यू सौ जरूर है, बट यहाँ टी है, यहाँ टी की वैल्यू पचास है और यहाँ पचास है, और मैंने पहले बताया कि पचास पचास वाले नहीं मिलेंगे, तो ये गलत हो जाएगा, तो पहला गलत हो जाएगा, पहला गलत हो जाएगा। दूसरा देखो <clears throat> some T are not J, T और जे में, टी जे में, सॉरी सॉरी टी जे, ये रहा जे, पी पी, पी की वैल्यू देखो इधर पचास है पी की वैल्यू, इधर सौ है, तो बन जाएगा रिलेशन, बन जाएगा। अब इनकी वैल्यू देखो, टी की वैल्यू यहाँ पचास है, यहाँ टी की वैल्यू पचास है, जे की वैल्यू यहाँ सौ है, जे की वैल्यू यहाँ सौ है, तो दूसरा बिल्कुल सही है। फिर से बता रहा हूँ, ये तीसरा मैच नहीं करेगा, तो इसका आंसर ओनली टू आएगा, क्योंकि अब <clears throat> अब देखो ये मैंने तीसरा मैच क्यों नहीं करेगा ये इसलिए बोला क्योंकि ऑप्शन पहले देख लो, only one, one two and three, two और थ्री, और जब मुझे पता है पहला मैच नहीं किया तो ये ऑप्शन तो कट ही गया, ये ऑप्शन भी कट गया, बिल्कुल सही है। अब बच्चे केवल केवल वाले ओनली टू, अब ओनली टू मैच कर ही गया तो थ्री चेक क्यों करना है, ठीक है। ये आपको जब धीरे धीरे आप बहुत सारी प्रैक्टिस कर लोगे जब आपको समझ आ जाएंगी चीज़ें। अब देखो भाई जब आंसर की आते हैं ना, काफ़ी सारे ग्राफ्स जो आ, क्या बोलते हैं डीआई के होते हैं या फिर डाइस के होते हैं, ये इन्होंने जो डायग्राम्स होते हैं ये नहीं दिए होते, तो मैं अपने आप से खुद से बना लाया हूँ। देखो डाइस में क्या करना होता है, फॉर एग्जाम्पल इसमें बोला कि जब पांच सबसे ऊपर है तो सबसे नीचे कौन होगा, तो ये डाइस मैंने अपने हिसाब से बनाई है। देखो एक पाँच छः, एक पाँच छः, एक तीन दो, इन दोनों डाइस में कॉमन ढूंढो। कॉमन क्या है, कॉमन एक है, इन दोनों डाइस में कॉमन क्या है, एक, एक। यहां लिख रहा हूं ऊपर ये वाले डाइस का, पहले डाइस का। अब यहां से क्लॉकवाइज चलना चालू करो, एक पाँच छः लिख दो, एक पाँच छः, दूसरे डाइस में कॉमन एक, दूसरे डाइस में कॉमन यहां लिखो, क्लॉकवाइज चलना चालू करो, एक, फिर तीन आया, फिर दो आया, एक देखो एक हो गया, दो तीन चार, चार रह गया ना, तो चार जो बराबर मतलब जो सेम टू सेम आ रहे हैं ना, जैसे एक एक, तो यहाँ चार आ जाएगा, ठीक है। इसका मतलब आपके पास अब पूरा का पूरा डाइस का हो चुका है। एक के सामने चार होगा, पांच के सामने तीन और छह के सामने दो। तो पूछा हुआ पांच, पांच के सामने क्या हो जाएगा, तो पांच के सामने तीन हो जाएगा, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा तीन, बिल्कुल सही। चलो भाई, इसके लिए जो ये हैं अल्फाबेट्स, इसके लिए सारे के सारे अल्फाबेट्स की आपको काउंटिंग, नंबरिंग याद होनी चाहिए, ठीक है। चलो देखते हैं। ई के क्यू, देखो पहले स्टार्टिंग स्टार्टिंग के, यहाँ पे ई है, यहाँ पे के है, क्यू है, डब्ल्यू है, सी है, आई है। ई की वैल्यू पाँच, के की वैल्यू ग्यारह, क्यू की वैल्यू सत्रह, डब्ल्यू की वैल्यू तेईस, सी, सी की वैल्यू तीन और आई की वैल्यू नौ। Next V B H N T A, V बाईस, बी दो, एच आठ, एन चौदह, टी बीस और ए एक। अगले बार टी, एन की वैल्यू चौदह, एच की वैल्यू आठ, बी की वैल्यू दो, टी की वैल्यू बाईस और पी की वैल्यू सोलह, ठीक है। एक बार लिख लिया। अब इसमें देखो, देखते हैं क्या इसमें पैटर्न बन रहा है। देखो छः प्लस दिख रहा है, छः प्लस पाँच प्लस छः ग्यारह, ग्यारह प्लस छः सात, सत्रह, सत्रह प्लस छः तेईस, तेईस प्लस छः, तेईस में तीन जुड़ेगा छब्बीस, और छब्बीस और तीन तीन, और तीन और छः नौ, तो ये तो बिल्कुल सही है। प्लस छः का चल रहा है, ये वाला सीक्वेंस बिल्कुल सही है। प्लस छः हो रहा है इधर भी, है ना, बाईस प्लस चार छब्बीस, छब्बीस और दो छः, यहाँ पे भी प्लस छः, यहाँ पे भी प्लस छः, यहाँ पे भी प्लस छः, पर यहाँ पे प्लस सात होगा। अगर आप देखो तो यहाँ पे प्लस सात होगा, क्योंकि बीस प्लस छः छब्बीस आना था, बीस प्लस छः छब्बीस आना था, यहाँ पे उन्होंने एक लिख दिया। तो ये वाला गलत, जो ये वाला सीक्वेंस है, मतलब कि आई ए पी वाला, ये गलत लिखा हुआ है, ये बताना था। तो गलत कौन सा है, आई ए पी। आगे बात समझ। और भाई क्वेश्चन देखते ही आपको समझ आ जाना चाहिए, आपको प्रैक्टिस इतनी कर लेनी है कि भाई पूछा क्या है, क्या है, ठीक है। अब जैसे देखो, अब इसमें क्या मुझे क्वेश्चन पढ़ने की जरूरत पड़ेगी, मुझे पता है कि इसको क्रम अनुसार लगाना है, क्रम अनुसार लगाना है, ठीक है। बट एक बार जरूर देख लेना, कभी कभी ना आजकल घुमा देता है, तो वो जरूर देख लेना। अब मुझे पता है डिक्शनरी के अकॉर्डिंग लगाना है, बट आजकल दे देता है कि उल्टी डिक्शनरी में कैसे लगाएंगे, है ना, तो वो एक बार देख लेना। बट यहाँ पे सीधा बोला हुआ क्रम अनुसार, ठीक है भाई। यहाँ देखो, आ जाओ, देखो W A W A W A W A W A सब में सेम है। डब्ल्यू ए से अगला वर्ड यहाँ पे डी है, तो सबसे पहले ये आएगा, डी सबसे छोटा है, डी के बाद डी जी आ जाएगा, है ना, D E F G, G H I जे के और एल। ये तो इजी था, पच्चीस एक सौ चौंतीस, पच्चीस एक सौ चौंतीस है ना, इजी था ये तो बिल्कुल, इसमें कुछ था ही नहीं। ये आगे भाई सिटिंग अरेंजमेंट के, और सिटिंग अरेंजमेंट में काफ़ी सारे मेरे दोस्तों को दिक्कत होती है ना। चलो अब देखते हैं, इसकी दिक्कत दूर करते हैं। एक बार आप खुद से करो, वीडियो को पॉज करके आपको सारे क्वेश्चन खुद से करने हैं, फिर मेरा सॉल्यूशन देखना है, ठीक है। <clears throat> अब देखो भाई जो इंग्लिश वाले हैं, पहले मेरे को भी नहीं पता था, ये मेरे को पता लग गया। दायां होता है राइट, मतलब इनमें कंफ्यूजन होती थी, बट अभी कंफ्यूजन नहीं है। बायां होता है लेफ्ट, ठीक है। ये तो हिंदी वालों को भी होगी, अगर हो, अगर उनको पता होगा तो ये तो कंफ्यूजन हिंदी वालों को भी होगी, होती है इतनी, ठीक है। चलो भाई <clears throat> क्या बोला भाई, सात बंद, सात बंदे हैं वर्ताकार मेज, वर्ताकार मतलब होता है गोला, तो सर्कल वाले टेबल पे बैठे हैं, सर्कल वाले टेबल पे बैठे हैं सात बंदे, इनकी जगह बना लो, एक दो तीन चार पाँच छः सात, कैसे बना सकते हो अपनी मर्जी है, ठीक है। केंद्र की ओर मुंह करके बैठे हैं, सेंटर टुवर्ड सेंटर। बी तथा जी के बीच में दो व्यक्ति बैठते हैं, बी तथा जी के बीच में दो व्यक्ति बैठते हैं। अब देखो मैंने ये लिख जरूर दिया, बट इसका मतलब ये नहीं है कि बी इधर ही आए, जी यहां पे भी आ सकता है और बी यहां पे भी आ सकता है। इन्होंने बताया ही नहीं, स्पेसिफाई नहीं किया कि बी किस साइड बैठा है, जी किस साइड बैठा है, बस ये बताया कि बी और जी के बीच में दो बंदे बैठते हैं। ये बात आप समझ गए होंगे, ठीक है। ए ई की बाई ओर से दूसरे स्थान पर बैठा है, बाया मतलब लेफ्ट, तो ए ई के दूसरे स्थान पर बैठा है, बिल्कुल सही है। अब ये स्पेसिफाइड है कि सॉरी बाया राइट लेफ्ट, सॉरी यार, very sorry my childrens, let's start again. देखो <clears throat> ए ई के, मैं यार बाया दाया में फिर से कंफ्यूज हो गया था, तो ए ई के बाएं, बाएं मतलब लेफ्ट में, बायां, हाँ ठीक है, तो ये सही है। ए ई के बाईं ओर से दूसरे स्थान पर बैठा है, मतलब ई के लेफ्ट साइड से सेकंड पोजीशन पे है, तो एक दो बिल्कुल सही है, ई के लेफ्ट से बिल्कुल सही है, यहां तक ठीक। सी जी का पड़ोसी है, सी जी का पड़ोसी है। अब भाई ये याद रखना है, पड़ोसी जरूर है, पर जी इस साइड भी हो सकता है और इस साइड भी हो सकता है, ये बात भी याद रखनी है, क्लियर। डी बी के दाईं ओर से तीसरे स्थान पर बैठा है, ये दिख रहा होगा ना, ठीक है। यहां देखो डी बी के दाएं, दायां मतलब होता है राइट, तो बी के राइट और से तीसरे स्थान पर, पहला दूसरा तीसरा, तीसरा स्थान हो गया, ठीक है। ये भी बिल्कुल कंफर्म्ड पोजीशन है हमारे पास, ठीक है। अब देखो जब आपके पास ऐसी चीजें आ जाए, ये पूरा लिख लिया मैंने, अब अब इसमें से कोई भी एक चीज बना लो, कोई चाहे तो ये बना लूंगा जो कंफर्म्ड है मेरे पास, चाहे ये बना लूंगा। ये कंफर्म्ड नहीं है क्योंकि सी जी मैंने अगर ऐसे बना दिया तो ये ऐसा भी तो हो सकता है, और बी और जी मैंने ऐसा बना दिया तो उल्टा भी तो हो सकता है। जो कंफर्म्ड चीज है वो एक बार बना लो, इनमें से कोई भी एक चीज बनेगी कंफर्म्ड, एक बार मैं ये बना लेता हूँ। अगर ए मैंने यहाँ बनाया, ठीक है, तो ई यहाँ बनेगा, ई के बाईं ओर से देखो सेंटर, आप इमेजिन करो कि आप ई हो, सेंटर टेबल आपके सामने है, तो लेफ्ट एक दो छोड़ के आपके ए बैठा लेफ्ट में, बिल्कुल सही है। अब देखो बी के राइट में तो डी है, बी के राइट में डी है, तो अब ये देखो क्या ये जो बी के ये वाली पोजीशन मैंने बनाई है, बी के राइट में दो जी, ये वाली तो गलत हो जाएगी, सही पोजीशन कौन सी होगी, ये वाली पोजीशन बिल्कुल सही हो जाएगी, है ना, क्योंकि जो हमने बनाई थी बोला था ना कि टेम्परेरी है, इनको ये आगे पीछे हो सकते हैं, है ना। चलो ये वाली गलत तो ये वाली सही, तो इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब कि बी के बी के दो राइट में तो डी है और दो लेफ्ट में जी है, तो देखो एक दो तीन चार पाँच छः सात, ये तो सात हो गए, सात के सात हो गए ये तो, ठीक है। अब बनाओगे कैसे इसको, देखो भाई इसमें ना टाइम लगेगा, अगर आपको आपको लग रहा है कि फटाफट में सॉल्व करा के निकल जाऊं, ऐसा नहीं है भाई, थोड़ा सा टाइम लगेगा, एक दो बार में समझने में दिक्कत आएगी, पर जब दूसरी बार समझोगे ना बिल्कुल समझ आएगा तुम्हारे, ठीक है। अब देखो ये सात हो गए, ये चीज सात और ये भी सात है, ये बंदे भी तो सात हैं वही। अब आपको ध्यान से लगाना, देखो अगर मैंने बी यहाँ रख दिया तो एक दो यहाँ आ जाएगा, एक दो यहाँ आ जाएगा, है ना। देखो यही तो हमारे पास बी के दो राइट में डी है, बी के दो लेफ्ट में जी है। अगर बी यहाँ बना दिया तो एक दो यहाँ डी आ जाएगा, बिल्कुल सही, एक दो यहाँ जी आ सकता है, बिल्कुल सही आ सकता है। पर अगर आप बी को और कहीं रखोगे ना, बी को मैंने फॉर एग्जाम्पल यहाँ रख दिया तो एक दो यहाँ पे जगह बंद भरी हुई है, है ना। वैसे अगर मैंने बी को यहाँ रख दिया तो एक दो डी तो जरूर यहाँ आ जाएगा, डी यहाँ आ जाएगा जरूर, पर एक दो ये जगह भरी हुई है, समझ रहे हो। तो बी का आपके पास एक ही ऑप्शन है यहाँ रखने का। बी के राइट में दाईं ओर डी है तो राइट में एक दो यहाँ पे डी आ जाएगा, और लेफ्ट में एक दो छोड़ के क्या है, जी है, और सी जी पड़ोसी है तो सी यहाँ आ जाएगा, और बचा क्या है, A B C D E F, बचा एफ यहाँ आ जाएगा।
बिल्कुल सही है, कोई प्रॉब्लम आई नहीं आई, आई तो एक बार फिर से देखना और खुद से ट्राई करना भाई। अगर मैं एक बार करके दिखा दिया इसका मतलब ये नहीं कि हो गया, आपको खुद से ट्राई ज़रूर करना है, ठीक है। एफ डी के तुरंत बाईं, बाईं मतलब लेफ्ट, तो डी के तुरंत लेफ्ट में बैठी है। इमेजिन करो आप डी हो, आपका मुंह सेंटर के टुवर्ड्स है, ठीक है, आप डी हो, आपका मुंह सेंटर के टुवर्ड्स है, तो लेफ्ट साइड आपकी एफ बैठी है। देखो इमेजिन करके देखो, ये लेफ्ट ही है इसका, करके देखो, ठीक है। और अगर इमेजिन भी ना हुआ ना, इमेजिन भी ना हुआ, अगर आप सेंटर के टुवर्ड्स मुंह करके बैठे हो तो जो आपका एंटी क्लॉकवाइज, जो एक बार मैं पेन चेंज कर लेता हूँ, अगर आप एंटी क्लॉकवाइज जाओगे तो राइट बनेगा, और अगर आप, अगर आप क्लॉकवाइज जाओगे तो आपका क्या बनेगा, सॉरी बिल्कुल सही है, और अगर आप क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज जाओगे तो आपका लेफ्ट बनेगा, ठीक है। अगर आप एंटी क्लॉकवाइज जाओगे, एंटी क्लॉकवाइज जाओगे तो आपका राइट बनेगा, और अगर क्लॉकवाइज जाओगे तो लेफ्ट बनेगा। ये देखो भाई, मैं तो ये कह रहा हूँ, ये चीज़ याद मत रखो, ये ना जितनी चीज़ें कम याद रखो ना एग्जाम में उतनी चीज़ें अच्छी रहेंगी। कंसेप्ट क्लियर रखो। अगर आपका मुंह सेंटर की तरफ है, अगर आप, आपका सर्कल का एक टेबल है, सेंटर की तरफ का आपका मुंह है, तो राइट साइड ऐसे घूम के जाएगा और लेफ्ट साइड ऐसे घूम के जाएगा। वो थोड़ी सी इमेजिनिंग पावर बढ़ाओ, ठीक है। तो <clears throat> ये चीज़ तो बिल्कुल सही है, पहली चीज़ तो बिल्कुल सही है। जी तथा ई के बीच में दो व्यक्ति बैठे हैं, जी तथा ई के बीच में दो व्यक्ति बैठे हैं, बिल्कुल बैठे हैं भाई डी और एफ, तो दोनों ही कथन सही है, तो एक और दो दोनों ही सही है, ठीक है भाई। चलो आगे आ जाओ। <clears throat> I T अट्ठावन सैड अड़तालीस फिश की कोड बताना है। मैंने बताया कि आपको सारे अल्फाबेट्स याद होने चाहिए। देखो आई की वैल्यू नौ होती है, टी की वैल्यू बीस होती है, तो बीस और नौ उनतीस, और उनतीस का डबल ही अट्ठावन आ गया, तो उनतीस का डबल अट्ठावन है ना। उसके बाद एस, एस की वैल्यू उन्नीस, ए की वैल्यू एक, उन्नीस और एक बीस, बीस और डी की वैल्यू चार, चौबीस, और चौबीस का डबल अड़तालीस, मतलब कि सम करके डबल ही हो रहा है सिंपल। फिश का देखो, फिश की एफ की वैल्यू छः, आई की वैल्यू नौ, एच की वैल्यू उन्नीस, एच की वैल्यू आठ, तो नौ ये कितना हो गया, <clears throat> नौ और छः पंद्रह हो गया, पंद्रह और आठ तेईस हो गया, तेईस और उन्नीस बयालीस, तेईस और उन्नीस बयालीस, और बयालीस का डबल चौरासी। थोड़ी सी भाई अपनी कैलकुलेशन स्पीड पे जरूर ध्यान देना। जो आसान क्वेश्चन है उसको तो मैं आपको ऐसे ही करा दे रहा हूँ, इसमें आपकी मेन कैलकुलेशन मैटर करती है, आपको कितनी जल्दी याद है। कार भाई कहाँ गैराज में रखेंगे, कपड़े कहाँ रखेंगे, अलमारी में।
ठीक है, ए बी का पिता है, ए बी का पिता है, बी पता नहीं लड़का है कि लड़की है, पर लड़के के लिए प्लस साइन इस्तेमाल करो और लड़की के लिए माइनस, वो कुछ भी कर सकते हो आपके हिसाब से। अब ऐसे मत बोलना सर लड़की को माइनस क्यों बोल दिया, ठीक है, ऐसे मत करना, ये सिंपल सॉल्व करने का तरीका है, ठीक है। तो अगर आप लड़कों को प्लस या लड़कियों को माइनस रखना, जो भी आपको चाहो वो रख सकते हो, ठीक है। ए बी का पिता है तो ए पापा हो गया भाई, बी का प्लस साइन लगा दिया है। बी का पता नहीं फिलहाल, बी का कोई जेंडर पता नहीं है। बी सी की बहन है, बी सी की बहन है, तो ये पता लग गया बी सी की बहन है, तो सी लड़का भी हो सकता है लड़की भी हो सकती है, पर बी सी की बहन बी है तो इसका बात तो पक्का है कि जो बी है वो लड़की हो जाएगी, तो ठीक है। उसके बाद सी डी की बहन है, सी डी की बहन है, बिल्कुल सही है। और डी ई का पुत्र है, तो डी तो लड़का होगा क्योंकि पुत्र है, और ई का पुत्र है तो ई। अब <clears throat> ये तो ये सारे भाई बहन हो गए, ये इनके माँ बाप ही तो होंगे, तो माँ बाप के लिए मतलब जिसकी शादी हो रखी है उनके लिए हम डबल लगाते हैं। जैसे हमने यहाँ पे देखो, यहाँ पे हमने सिंगल लगाया, सिंगल लगाया, सिंगल लगाया, ये तो जो ऊपर से नीचे हो गई ये तो जनरेशन गैप दिखाने के लिए है, ये साथ साथ के दिखाने के लिए। पर अगर हमने डबल लगाया है तो इसका मतलब इनकी शादी हो चुकी है, तो इनकी शादी हो चुकी है तो अगर ये हस्बैंड है, क्योंकि मेल तो था ये, तो ये क्या हो जाएगी फीमेल। यहाँ कितनी औरतें हैं, औरतें कितनी हैं, एक दो तीन, तीन औरतें हैं, ठीक है भाई, क्लियर। चलो अगला बताना है, लुप्त अंक बताना है, <clears throat> लुप्त अंक बताना है। तेईस, अट्ठाईस, छप्पन, तिहत्तर, एक सौ निन्यानवे। देखो पहले लिख लो सारे, तेईस, इनका सीधा मैं गैप ही लिखता हूँ यार, क्यों लिखूं मैं फिर से ना। तेईस और अट्ठाईस में गैप पाँच का, अट्ठाईस और छप्पन में गैप अट्ठाईस का, छप्पन और तिहत्तर में गैप सत्रह का, तिहत्तर और एक सौ निन्यानवे बैक गैप कितना है, एक सौ छब्बीस का, ठीक है। तो भाई <clears throat> अपनी कैलकुलेशंस को जरूर तेज रखो, प्लस माइनस कैसे जल्दी करना है, मल्टीप्लाई कैसे, ये सारी चीजें बहुत जरूरी है एग्जाम क्रैक करने के लिए, ठीक है। <clears throat> अब देखो पाँच, अट्ठाईस, सत्रह, एक सौ छब्बीस, ये हम बोलेंगे यार <clears throat> कुछ बैठ तो नहीं रहा, पर देखो जब भी गैप बहुत बड़ा है, देखो पहले पांच आया, फिर अट्ठाईस, फिर एकदम से कम और फिर एकदम से बहुत बड़ा, अगर ऐसी चीजें आए तो सौ percent sure square स्क्वायर, जो स्क्वायर्स होते हैं नंबर्स के, और क्यूब्स, वो शामिल मिलेंगे, चाहे स्क्वायर शामिल मिलेगा चाहे क्यूब शामिल मिलेंगे, हमेशा मिलेंगे। क्योंकि जब बड़ा गैप आता है ना, वो हमेशा मल्टीप्लीकेशन से ही हो सकता है। और मल्टीप्लीकेशंस चाहे तो स्क्वायर्स की, स्क्वायर में क्या होता है, दो नंबर की दो बार मल्टीप्लीकेशन और क्यूब्स में एक नंबर की तीन बार मल्टीप्लीकेशन, है ना, ये चीज होती है ना। ठीक है, देखो पांच क्या है, पांच का है, पांच का क्या है, पांच है दो स्क्वायर प्लस एक, ठीक है। अट्ठाईस क्या है, तीन क्यूब प्लस एक, बिल्कुल सही है। सत्रह क्या है, चार स्क्वायर प्लस एक, और एक सौ छब्बीस क्या है, पांच क्यूब प्लस एक। बताओ बिल्कुल सही है, सही है ना। तो दो का, दो का स्क्वायर, तीन का क्यूब, चार का स्क्वायर, पांच का क्यूब, आगे छह का स्क्वायर प्लस एक तो आना ही है, तो कितना आ जाएगा, छह का स्क्वायर प्लस एक सैंतीस आ जाएगा। और वन नाइन्टी नाइन में थर्टी सेवन जोड़ोगे, वन नाइन्टी नाइन में थर्टी सेवन जोड़ोगे, एक से दो सौ बन जाएगा, और बचेगा कितना, छत्तीस, दो सौ छत्तीस। तो इसका आंसर कितना आ जाएगा बच्चे, दो सौ छत्तीस। ठीक है भाई, एक नजरिया जरूर मिलेगा कि पेपर को अटेम्प्ट कैसे करते हैं ना, जरूर मिल भी रहा हुआ। एक व्यक्ति एक बिंदु से दक्षिण की ओर चलना आरंभ करता है, सौ मीटर चलने के बाद वह बाई, बाई मतलब लेफ्ट ओर मुड़ता है तथा साठ मीटर चलता है, अतः वह बाई ओर मुड़ता है, बाई मतलब फिर से लेफ्ट, और बीस मीटर चलता है, वह अब आरंभिक बिंदु से कितनी दूर है। शिट, ये सेव हो गया था ना, गलती से बैक हो गया यार, सॉरी। चलो, वह अब आरंभिक बिंदु से कितनी दूर है ये बताना है। देखो पहले एक बंदा यहाँ पे था, दक्षिण की ओर चलता, दक्षिण मतलब साउथ की ओर चलता है, अब साउथ की ओर जा रहा है और लेफ्ट मुड़ा। अब आपने बनाया तो अब हम जो मुझे पता है आप लेफ्ट यहां बना दोगे, बट आप खुद ही देखो जो बंदा यहां से यहां आ रहा है, मतलब कि जो बंदा अगर आपके सामने खड़ा है तो आपका राइट उसका लेफ्ट होगा और आपका जो लेफ्ट होगा उसका राइट होगा। तो आपका बंदे सामने से आ रहा है ना, दक्षिण की आपके सामने चल के आ रहा है, या फिर आपके सामने कोई भी अपने घर वालों को खड़े करो, मम्मी को खड़े करो या पापा को, या फिर शीशे में खड़े हो जाओ, जो आपका राइट होगा वो लेफ्ट होगा, जो आपके सामने अंकल आंटी खड़े हैं, जो भी खड़े हैं, तो उनका लेफ्ट होगा, और जो आपका लेफ्ट होगा वो उनका राइट होगा, होगा बिल्कुल होगा। ठीक है, तो जब यहां से आ रहा है ना तो आपका लेफ्ट तो ये वाला है जिस हिसाब से आप देख रहे हो, पर उसका लेफ्ट बच्चे ये वाला हो जाएगा। ठीक है, चलो लेफ्ट मुड़ा सौ मीटर चलने के बाद, तथा 60 मीटर चलता है और फिर बाईं ओर मुड़ता है। अब आप खुद देखो, अब जब आप ये, अब तो जो इसका, जो आपका लेफ्ट वही इसका लेफ्ट, इधर जा रहे हो आप, किसी जगह जा रहे हो तो लेफ्ट मुड़ जाओगे, तो लेफ्ट मुड़ जाओ भाई, लेफ्ट मुड़ जाओ, तथा 20 मीटर चलता है। अब वह आरंभिक बिंदु से कितनी दूर है, तो एक बिंदु तो ये होगी, एक बिंदु ये बताना डिस्टेंस, यहाँ से ये मैच कर देंगे, ठीक है। आखिरी में क्या बचा है, एक राइट एंगल ट्राइंगल, ये 20 है तो ये कितना बचेगा भाई, ये 80 बचेगा, तो ये 80 और ये 60। और आपको पता है 6 8 10 का एक पाइथागोरस ट्रिपलेट होता है, मतलब कि ट्रिपलेट अगर आपको ना पता हुआ, आपने ज्योमेट्री वाले केवीएस के टाइम पे वीडियो देखी हो या नंबर सिस्टम वाली वीडियो देखी हो, उस पर आपको अच्छा खासा आइडिया हुआ, ठीक है। ये फिर से करा देंगे, कोई चिंता वाली बात नहीं है। अगर आप निकालना चाहो तो निकाल सकते हो 60 और अस्सी का, ठीक है। अगर ये भी निकालना, एक आसान तरीका बताऊँ, सबसे आसान तरीका, देखो 60 है 80 है, ये पता नहीं, पहले 60 और 80 में से कॉमन निकाल लो, क्या कॉमन आ जाएगा, 20, क्या 3 4, 3 4 5 का ट्रिपलेट पता है ना, 3 4 5 का, जब 3 बेस या हाइट हो या फिर 4 बेस या हाइट हो तो जो हाइपोटेन्यूज बनता है वो कितना बनता है, 5 का, तो ये 5 का, तो और ये मल्टीप्लाई कर दो वापस आ जाएगा, ये कितना आ जाएगा 100, तो बेटा ये 100 आ जाएगा, ठीक है दोस्तों, ठीक है दोस्तों। चलो जी, एक तीन पाँच नौ इक्कीस सैंतीस, अगला टर्म बताना है। चलो देखते हैं कैसे करते हैं इसको। गैप देख लो पहले तो, सबसे आसान होता है गैप, गैप देखना। उसके बाद दो यही गैप है, यहाँ पे चार गैप है, यहाँ पे बारह गैप है, यहाँ पे सोलह गैप है, ठीक है। नेक्स्ट बताना है क्या आएगा। देखो बच्चे, अब यहाँ पे अगर आप जोड़ के देखोगे तो प्लस तो हो नहीं रहा है ना, क्योंकि दो से दो प्लस जीरो किया, फिर दो किया, फिर आठ किया, फिर चार प्लस कर दिया, ऐसा हो नहीं सकता, मतलब ऊपर नीचे प्लस है, ठीक है, तो ऐसा तो होगा नहीं। चलो देखते हैं, देखो ये दो इंटू एक हो सकता है, दो इंटू एक, ठीक है, ये दो इंटू दो हो सकता है, ये चार इंटू तीन हो सकता है, पर ये बारह इंटू चार नहीं हो सकता, बिल्कुल सही है। पर ये बारह इंटू चार नहीं, ये क्या होगा, ये बारह प्लस चार तो हो सकता है बिल्कुल, और ये दो इंटू दो ना होके दो प्लस दो भी तो हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है। पैटर्न आ गया, दिख गया। दो में दो इंटू एक, दो जो भी यहाँ आया, दो प्लस में दो कर दिया, फिर जो यहाँ आया, फिर इंटू तीन कर दिया, फिर प्लस चार कर दिया। मतलब इंटू एक प्लस दो, इंटू तीन प्लस चार, इंटू पाँच प्लस छः, ऐसे चल रहा है। मतलब गिनती चल रही है बस आगे इंटू और प्लस। अब सोलह, अब यहाँ प्लस तो हो चुका है, अब मल्टीप्लाई होगा सोलह पंजे सोलह पंजे अस्सी, और अस्सी बटे अस्सी दोस्तों सैंतीस में जोड़ दो कितना आ जाएगा, एक सौ सत्रह। क्लियर? चलो अगला देख लो, G S N D O P, G की वैल्यू सात होती है, एस की वैल्यू उन्नीस होती है, एन की वैल्यू फोर्टीन होती है, डी की वैल्यू चार होती है, ओ की वैल्यू पंद्रह होती है, पी की वैल्यू सोलह होती है। बिल्कुल सही है। तीन कम है, चार कम है और दो ज़्यादा है। जिसमें देखो इसमें तो हमें इसका मिलता जुलता क्या बताना है, पैटर्न। तो इसमें अगर पैटर्न ना भी बने ना, देखो इसमें कोई बन रहा है माइनस तीन माइनस चार प्लस दो नहीं बन रहा, बट इससे मिलता जुलता हमें पेयर बनाना है, तो वो आप ढूंढ लो, आपको मिलेगा। चलो ढूंढते हैं। जेड की वैल्यू पहला देखो ये वाला, जेड की वैल्यू छब्बीस, क्यू की वैल्यू सत्रह, सी की वैल्यू तीन, डब्ल्यू की वैल्यू तेईस, एम की वैल्यू तेरह, ई की वैल्यू पाँच। देखो माइनस तीन हुआ है, बिल्कुल सही है, ये वाली चीज़ मिल गई, मैच होगी। माइनस चार हुआ है, बिल्कुल सही है, मैच होगी। और प्लस दो यहाँ पे प्लस दो हुआ, ये तो पहली ऑप्शन में मैच हो गए, तो ये बिल्कुल ऑप्शन करेक्ट है। ठीक है भाई, ये रीजनिंग का हो गया, सैंतालीस मिनट हो चुके हैं। कोई नहीं भाई, it will take time if, पता है अच्छी चीज़ों के लिए टाइम चाहिए होता है, और आपको एक अच्छी चीज़, एक अच्छी जॉब चाहिए तो उसके लिए आपको टाइम देना पड़ेगा ना भाई, इन्वेस्ट योर टाइम, है ना। ठीक है भाई, चलो देखो काफ़ी सारे बच्चों को ना शायद मैथ के कंसेप्ट ना आते हो, मैं आसान से आसान तरीके में समझाने का ट्राई करूंगा, जिसको ना आते हैं उसको भी समझ आएगा, इसकी टेंशन मत लो। पर जिसको ना नहीं आता ना भाई कंसेप्ट, वो ज़रूर सीख लो, चाहे मेरे से सीख लो, चाहे कमेंट कर दो सर ये वाला पढ़ा दो एक बार, वो भी करा देंगे। ठीक है, क्योंकि अभी आपके पास टाइम है, बट अगर नोटिफिकेशन आ गया, वैकेंसी आ गई, तब टाइम नहीं रहेगा। ठीक है, प्रैक्टिस के अलावा। चलो उन्नीस संख्याओं का औसत सैंतीस है, यदि हम प्रत्येक संख्या में बी को जोड़ देते हैं तो औसत उनसठ हो जाता है। ठीक है, एवरेज का मतलब अगर मैं बोलूं आपसे, अगर मैं आपको बोलूं पांच संख्याओं का एवरेज सात है, तो मतलब पांच, एक दो तीन चार पाँच, ये संख्या बेशक अलग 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 हो सकती है, पर अभी मैंने बोला है कि हर संख्या का औसत सात है, मतलब पाँच संख्या का औसत सात है, तो मतलब कि ये सात, ये सात, ये सात, ये सात, ऐसा मानकर चलेंगे, ऐसा होगा नहीं। कोई यहाँ दस मिलेगा, कोई यहाँ चार मिलेगा, कोई यहाँ सात भी मिल सकता है, सात भी हो सकती है कोई टर्म, कोई आठ मिलेगा तो कोई छह मिलेगा, ऐसा होगा। जुड़ के औसत क्या होता है, सम ऑफ ऑल टर्म्स बटे नंबर ऑफ टर्म्स, वही होता है ना, ठीक है। अब मैं बोलूं कि इन पांचों का मुझे औसत आठ करना है, तो क्या करूंगा, सब में अगर मैं एक एक जोड़ दूं, सब में अगर मैं एक एक जोड़ दूं तो सभी संख्या का औसत आठ हो जाएगा ना, क्योंकि सारी ये भी आठ बन जाएगी, ये भी आठ बन गई, ये भी आठ बन गई, ये भी आठ बन गई, ये भी आठ बन गई। अगर पांचों की पांचों आठ बन गई तो औसत ही आठ हो गया, ठीक है। तो यही वैसे बोला कि उन्नीस संख्याओं का औसत, उन्नीस संख्याओं का औसत, ये उन्नीस संख्या ऐसे करके उनका थर्टी सेवन है, ये भी थर्टी सेवन, ये भी थर्टी सेवन, ये भी थर्टी सेवन, और फिफ्टी नाइन बनाना है, तो इसको फिफ्टी नाइन कैसे बनाओगे, बाईस जोड़ के फिफ्टी नाइन हो गया। अगर ये सारी आपने बाईस जोड़ के फिफ्टी नाइन बना दी तो औसत तो हो गया ना फिफ्टी नाइन। ये मोस्ट ईजिएस्ट लैंग्वेज में समझाना चाह रहा हूँ मैं, इसमें समझाने को एक दो घंटा और समझा सकता हूँ, पर अभी जो मेन काम है प्रैक्टिस का वो किया जा रहा है ना। तो कितना बाईस जोड़ेंगे, ठीक है जी। दो कार एक बिंदु से, दो कार एक बिंदु से एक ही समय पर चलना आरंभ करती हैं तथा एक दूसरे के समकोण दिशा में, समकोण मतलब एक दूसरे के राइट एंगल में जा रही हैं। लाइक अगर यहां से चली तो एक यहां जा रही होगी, एक यहां जा रही होगी, ठीक है। एक की स्पीड 18 किलोमीटर प्रति घंटा है, दूसरे की स्पीड बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा है, और 6 सेकंड पश्चात उनके बीच की दूरी बतानी है। 6 सेकंड पश्चात उनके बीच की दूरी बतानी है। देखो अठारह से करते हैं। अगर मैं बोलूं कि एक गाड़ी की स्पीड 18 किलोमीटर प्रति घंटा है, इसका मतलब क्या है कि वो एक घंटे में 18 किलोमीटर जा रही है। इससे आसान भाषा और क्या होगी, यही तो होगा 18 किलोमीटर प्रति घंटा, है ना। अब काफी सारे बच्चे कंफ्यूज होते हैं, स्पीड है ये, स्पीड बेटे 18 किलोमीटर प्रति घंटा, इसका मतलब यही तो हुआ कि 18 किलोमीटर जाएगी एक घंटे में, बिल्कुल सही है। अब एक घंटे में 18 किलोमीटर जाएगी तो मतलब 60 मिनट भी कह सकता हूं इसको मैं, 60 मिनट में 18 किलोमीटर, ठीक है। तो एक मिनट में कितनी जाएगी बच्चे, एक मिनट में अठारह बटे साठ जाएगी। कितने में निकालनी, छह सेकंड में। साठ सेकंड में कितनी जाएगी, एक मिनट कितना है, साठ सेकंड ही तो है, इतनी ही जाएगी। ये मैं आपको खोल के बता रहा हूं जिसको ना आए, ठीक है। और छह सेकंड में निकालनी है तो इसको बटे अगर दस कर दूं मैं तो यहाँ छह सेकंड आ जाएगा, तो यहाँ पे भी बटे दस करना पड़ेगा, ठीक है। तो कितना आ जाएगा ये बच्चे, देखो अठारह किलोमीटर है ये तो अठारह हजार मीटर हो जाएगा, अठारह हजार मीटर बटे साठ इंटू दस, एक से एक, एक से एक, छः तीस, मतलब कि इसको मिटा दूं सारा, हम्म देख लिया होगा, मिटा दूं क्योंकि जगह कम है यार मेरे पास थोड़ी सी, इसलिए ना, इसलिए अपन इसको मिटा देगा अभी, ठीक है। मतलब कि छः सेकंड में ये गाड़ी तीस मीटर जाएगी, क्लियर बात। अब ये छः सेकंड में तीस मीटर जा रही है ये वाली गाड़ी, तो अट्ठारह किलोमीटर अठारह किलोमीटर प्रति घंटा चलने वाली गाड़ी तीस मीटर पर सेकंड है, मतलब बेसिकली तीस मीटर छह सेकंड में जा रही है, सिंपल बात ये। तो बहत्तर वाली कितने में जाएगी, अट्ठारह चौके बहत्तर, तो बहत्तर वाली कार ए मान ली, कार बी, बहत्तर वाली कार बी मान ली, तो अठारह चौके बहत्तर, तो ये इससे चार गुना ही तो जाएगी छह सेकंड में, टाइम तो सेम ही है, ठीक है। अब देखो, अब इसका समकोण बन रहा है, मतलब कि राइट एंगल ट्रायंगल बन रहा है। अगर मैंने ये तीस एक या दोनों बराबर बन गए मेरे से, दो सेकंड रुकना, अगर मैंने ये तीस मान लिया और ये एक सौ बीस मान लिया तो हमें ये निकालना है। अब ये निकालना मुश्किल हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, पर अब मैं आपको बताता हूँ एक चीज। देखो तीस एक सौ बीस ये निकालना है, कॉमन क्या रहा है, तीस कॉमन निकाल लो, एक चार, एक और चार का तो स्क्वायर रूट निकाल दोगे ना, निकाल दो एक और चार का स्क्वायर रूट कितना, एक प्लस सोलह मतलब सत्रह और रूट सत्रह है ना, तो रूट सत्रह आ जाएगा, तो एक चार और रूट सत्रह, तो कितना आ गया, वापस मल्टीप्लाई कर दो, तीस एक सौ बीस और तीस रूट सत्रह, आंसर कितना आया, तीस रूट सत्रह। इससे आसान कुछ हो सकता है? और अगर ये भी समझ ना आया तो आपको पता है किलोमीटर, किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए हम पाँच बटे अठारह से मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है। तो अठारह किलोमीटर प्रति घंटा को अगर मैं पाँच बटे आठ से कर दूंगा तो मीटर पर सेकंड में आ जाएगा, तो मतलब पाँच मीटर पर सेकंड, इसका मतलब क्या हुआ, एक सेकंड में पाँच मीटर जा रही है, कितने में निकालना है, छः सेकंड में, तो तीस मीटर जाएगी, यही तीस मीटर आ गया वापस। क्लियर है बात। सेम बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा, बहत्तर पाँच बटे अठारह से कर दूंगा तो किस में चल जाएगी, मीटर पर सेकंड में आ जाएगा आंसर। मीटर अठारह चौके चार पंजे बीस, बीस मीटर पर सेकंड, एक सेकंड में कितना जा रही है, बीस मीटर, छह सेकंड में एक सौ बीस मीटर जाएगी, यही चीज तो आ गई। ठीक है भाई, क्लियर हो गया वो मेरे हिसाब से।
A ratio B ratio C दो रेशो तीन रेशो छः दिया हुआ है, ए बटे बी, बी बटे सी और सी बटे ए बताना है। देखो दो बटे तीन, बी बटे सी एज इट इज लिख, फिलहाल स्टार्टिंग में एज इट इज लिख दो, बी बटे सी तीन बटे छः और सी बटे ए छः बटे दो। क्लियर। तीन छः दो का एलसीएम कितना होगा, दो तीन छः का एलसीएम छः ही हो जाएगा। और भाई ये एलसीएम जो अभी भी इस मेथड से निकालते हैं वो भाई प्लीज़ छोड़ दो, ऐसे बेड़ा पार मुश्किल है, है ना। तो प्लीज़ एज अ मेरे बड़े भाई की सलाह मान लो या फिर एक छोटे भाई की सलाह मान लो, प्लीज़ भाई इसको छोड़ दो, ठीक है। ये आपको सारे तरीके सिखा देंगे, हमारे पास टाइम है तो आपको मैथ में तो मैं तेज बना ही दूंगा इतने टाइम में, ठीक है। छः आ गया तो इसको छः से मल्टीप्लाई कर दो सारे को, तो दो बटे तीन इस पूरे को छः से मल्टीप्लाई करना है, मतलब हर एक टर्म को छः से मल्टीप्लाई, तो हर एक टर्म को दो बटे तीन को छः से करोगे तीन चार आ जाएगा, तीन बटे छः को छः से मल्टीप्लाई करोगे तीन ही आ जाएगा, छः बटे दो को छः से मल्टीप्लाई करोगे अठारह आ जाएगा, है ना। जैसे छः बटे दो को छः से करोगे दो तीन तो छः तीन अठारह, ऐसे निकालना है, निकाल दोगे चार रेशो तीन रेशो अठारह, ये आंसर आ जाएगा। एक से दो सौ तक की कितनी गिनतियां नौ से विभाज्य होती है, मतलब कितनी डिवाइड होती है, तो पहला तो नौ ही होगा डिवाइड, फिर होगा अठारह। अब दूर चले जाओ, नब्बे होता है, अब आपको काउंटिंग करने की जरूरत नहीं, आपको पता है नब्बे डिवाइड होता है, नब्बे के बाद एक सौ अस्सी भी तो होगा, एक सौ अस्सी होगा, ठीक है, एक सौ अस्सी होगा, फिर वन एटी नाइन भी होगा। सिंपल नो ऐड किया मैंने, कुछ जोड़ा थोड़ी है मैंने इसमें, मेरे को पता नहीं है, मैंने बस नो ऐड किया और फिर एक नो ऐड कर दो वन नाइनटी एट, ठीक है। नाइन इंटू वन ये होता है और नाइन इंटू ट्वेंटी ये होता है, है ना, nine into twenty, twenty one twenty two, तो नाइन इंटू ट्वेंटी टू ये होता है, तो वन टू थ्री फोर ऐसे गिनती गिनती तो है बाईस तक, ये बाईस बताओ क्या था इसमें, कुछ भी नहीं था। चलो, एक व्यक्ति द्वारा पंद्रह वर्ष में मूलधन प्राप्त किया गया साधारण ब्याज मूलधन का एक सौ अस्सी परसेंट है, मतलब कि जो सिंपल इंटरेस्ट मिला है इंग्लिश वालों के लिए, जो सिंपल इंटरेस्ट मिला है पंद्रह साल में, वो प्रिंसिपल का एक सौ अस्सी परसेंट है। मतलब कि मतलब कि हमें एक सौ अस्सी परसेंट का ब्याज मिला है कितने, पंद्रह साल में। और भाई सिंपल इंटरेस्ट में ना क्या होता है, अगर दो परसेंट का ब्याज है ब्याज है तो वो हर साल दो परसेंट का ही रहेगा। मीन्स अगर अब पहले साल दो परसेंट, अगले साल दो परसेंट, अगले साल दो परसेंट, तो अगर मैं आपसे बोलूं दो परसेंट का ब्याज पांच साल में कितना हो जाएगा, दस परसेंट हो जाएगा, क्योंकि हर साल दो परसेंट मिलेगा, दस परसेंट हो जाएगा। तो सिंपल तो वही है, पन एक सौ अस्सी परसेंट होगा कुल मिला के, और पंद्रह साल दिया। देखो मैंने क्या बोला, दो परसेंट का ब्याज पांच साल में कितना हो जाएगा, दस परसेंट हो जाएगा। सिंपल सी बात है। तो ये टोटल यही तो है, और इसमें जो ये तो ईयरली रेट था, ईयरली रेट हमें पता नहीं है, यही तो होगा। ईयरली रेट कितना आ जाएगा, एक सौ अस्सी बटे पंद्रह, एक सौ अस्सी बटे पंद्रह। देखो इसको अभी बहुत ही आसान सोल्यूशन दूँ, एक सौ अस्सी बटे पंद्रह, आपको पता है एक सौ पचास पूरा पूरा डिवाइड हो जाएगा, बचेगा तीस, तीस कितने से हो जाएगा, पंद्रह से दो से हो जाएगा, तो दस वो और दो ये बारह। भाई अगर तुम्हें बताना चाहूँ तो मैं जो होती है ना वैदिक मैथ होती है, मेंटल मैथ, इसमें हमारे टेंथ क्लास में मतलब एक बेसिकली कोर्स टाइप का कराया था और फिर लास्ट में कंपटीशन हुआ था, तो मैं फर्स्ट आया था उसमें, ठीक है। तो आपको मैं बहुत सारी चीज़ें सिखा सकता हूँ, नहीं ठीक है, बस थोड़ा सा आपका टाइम चाहिए, क्योंकि मुझे यार मैं जब इतनी वीडियो लंबी बनाता हूँ ना, मुझे लगता है कोई देखता नहीं है इसको, है ना, इसलिए मैं इग्नोर ही करता हूँ generally. But yes let's start. Rishabh किसी कार्य को चार बटे पाँच भाग को सोलह दिन में करता है। रानी ऋषभ से दो गुना कार्य कुशल है, मतलब कि जो रानी की एफिशिएंसी है ऋषभ से वो दो गुना की है। देखो ये रानी, ये ऋषभ, ठीक है, कार्यकुशलता दो गुना की है, मतलब अगर ऋषभ एक काम कर रहा है तो ये दो कर लेगी उसी टाइम में, ठीक है। और efficiency is indirectly proportional to time, वो आपको बताऊंगा कैसे। देखो ऋषभ, ऋषभ चार बटे पाँच काम सोलह दिन में कर रहा है, चार बटे पाँच काम, तो चार चौके, एक काम कितने में करेगा, बीस दिन में करेगा, तो total number of days Rishabh को कितने लग रहे हैं, बीस। ये एफिशिएंसी थी। रानी ऋषभ से दो गुना कुशल है, मतलब कि रानी दो गुना ज़्यादा एफिशिएंट है, ठीक है। तो मैंने क्या बताया, एफिशिएंसी और टाइम उल्टा होता है, तो रेशो उल्टा हो जाएगा, ठीक है। ये टाइम का रेशो आ गया, बिल्कुल सही आ गया। टाइम यहाँ ऋषभ का कितना है, दो, यहाँ पे कितना है, बीस दिन, दो की वैल्यू बीस दिन, दो की वैल्यू बीस दिन, तो एक की वैल्यू दस दिन, ठीक है, तो दस दिन। क्लियर? शायद आ गया हो, नहीं आया टेंशन लेने वाली बात नहीं है, अभी और कंसेप्ट आएंगे आगे, वहां सीख लेना। बस बेसिक आइडिया दिमाग में घुसा, एफिशिएंसी <clears throat> और जो टाइम है वो इनडायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, ठीक है। चलो ये होता क्यों बताऊं क्या तुम्हें जरा, देखो यहां देखो, देखो <clears throat> ये बताओ, अगर मैं हूं हिमांशु, मैं किसी काम को दस दिन में करता हूं और अपने साथ कोई भी जो भी अपना स्टूडेंट है, अपने भाई हैं जो भी देख रहे हैं, मैंने मान लिया मयंक है, मयंक कोई भी काम को बीस दिन में कर रहा है, तो ज़्यादा एफिशिएंट कौन हुआ?
एफिशिएंट कौन हुआ ज़्यादा? एफिशिएंट मैं हुआ ना ज़्यादा, क्योंकि मैं जल्दी काम कर ले रहा हूँ। टाइम का रेशो कितना हुआ? ये टाइम का रेशो है एक रेशो दो, ये टाइम का रेशो है, और एफिशिएंसी का उल्टा हो जाएगा दो रेशो एक। इसको और खुल के बता सकता हूँ, पर अभी फिलहाल मुझे थोड़ी टाइम का भाव लग रहा है क्योंकि घंटे क्लास हो चुकी है, इसलिए। यदि m प्लस एन का पंद्रह प्रतिशत, यदि m देखो m प्लस एन का पंद्रह प्रतिशत m माइनस एन के पैंसठ प्रतिशत के बराबर, सिंपल सिंपल है, तो m n का कितना प्रतिशत होगा? तीन पंजे सॉरी पाँच तीय और पाँच तेरह। देखो तेरह एम और तीन एन, तेरह एम तीन एन कितने, दस एम हो जाएंगे। दोनों साइड सेम साइन है तो माइनस एम क्या यहाँ प्लस का साइन है, एम क्या यहाँ प्लस का साइन है, यहाँ पे तेरह एम बनते, यहाँ पे तीन एम बनते, तो तेरह माइनस तीन दस, तेरह एन माइनस का साइन और तीन एन प्लस का साइन, तो सोलह एन बन जाएंगे। क्लियर है? अब रेशो देखो, एम सॉरी एन बटे एन का निकाल लेते हैं ना, तो एम एन का कितना प्रतिशत है ये बताना है, एम एन का कितना प्रतिशत है, तो एम बटे एन, इस एन को यहाँ ले आओ तो सोलह बटे दस आ जाएगा। ठीक है, अगर एन दस है तो ये सोलह है, कितना परसेंट ज़्यादा, साठ परसेंट ज़्यादा। अब यहाँ दिक्कत तुम कराओगे, तुम साठ परसेंट पर टिक कराओगे, पर इसमें बोला है एम एन का कितना प्रतिशत है, कितना परसेंटेज है, ये नहीं पूछा हुआ कितना प्रतिशत ज़्यादा है। ये जो आपने साठ परसेंट निकाला है ये साठ परसेंट ज़्यादा, क्योंकि छः ज़्यादा है ना, तो ये आपने ज़्यादा निकाल दिया कि साठ परसेंट ज़्यादा है जो एम है। पर अगर कुल मिला के पूछे कितना प्रतिशत है तो एक सौ साठ प्रतिशत है ना, क्योंकि सोलह में क्या है, सोलह में दस तो है ही, दस इसका सौ परसेंट हो जाएगा और ये साठ परसेंट है तो एक सौ साठ परसेंट हो ना बच्चे। ठीक है, ये भाई ज़्यादा मैं इसमें इसलिए नहीं समझा रहा कि मैं थोड़ा इसको प्रैक्टिस के रूप में कराना चाह रहा हूँ, समझाने के लिए आपके पास चैप्टर ज़रूर आएंगे आगे, वो आपको ज़रूर बताए जाएंगे। ठीक है, और जिस भी चैप्टर पर क्लास चाहिए वो ज़रूर बता देना भाई कमेंट करके। ठीक है, चलो जी भाई आगे अगला करो। देखो एक नया मिश्र धातु मतलब एक अलॉय बनाया जा रहा है जिसमें साठ किलोग्राम ए इस्तेमाल किया जाएगा और अस्सी किलोग्राम बी इस्तेमाल किया जाएगा। ठीक है, जो अलॉय ए है उसमें जस्ता, जस्ता जो भी होता है इंग्लिश में क्या होता है, कॉपर, मुझे नहीं पता क्या होता है, जस्ता तथा तांबा सात रेशो पांच में, मतलब जो साठ किलो है इसमें, इसमें सात रेशो पांच में जस्ता और तांबा है, जस्ता और तांबा। और जो ये बी धातु है इसमें जो अस्सी किलो है इसमें तीन रेशो सात में जस्ता और तांबा है। ठीक है, देखो एक पानी की बोतल ली मैंने, पानी की बोतल ली, दो लीटर दूध है, तीन लीटर पानी है, रेशो कितना होगा? दो रेशो तीन। इसका मतलब ये इसको जोड़ के ही तो बन रहा है, इसको जोड़ के पूरा जो सॉल्यूशन बना दूध और पानी का वही तो आएगा। तो इसका मतलब क्या है, सात रेशो पाँच का, जस्ता और तांबे से तो बना है साठ किलो, तो बारह की वैल्यू कितनी आ जाएगी? साठ, एक की वैल्यू पाँच किलो, ठीक है, ये आ गया रेशो। मतलब जस्ता, जस्ता था पैंतीस किलो असली में और तांबा था पच्चीस किलो। सेम इसमें सात तीन दस, दस की वैल्यू अस्सी, एक की वैल्यू आठ किलो, सात पच्चीस छप्पन, सॉरी एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स और एट थ्री जा ट्वेंटी फोर। क्या बताना है? तो नई मिश्र धातु में जस्ता, जस्ता इसमें पैंतीस किलो था और इसमें चौबीस किलो था, कितना हो जाएगा? फिफ्टी नाइन किलो। क्लियर है बात? चलो, एक वर्ग, वर्ग, वर्ग मतलब स्क्वायर, परिमाप मतलब पेरीमीटर, उसकी भुजा से 36 सेंटीमीटर अधिक है। मतलब जो पेरीमीटर है जो कि फोर ए होता है उसकी साइड से, उसकी साइड से 36 मीटर अधिक है। यही चीज बोली हुई है। तीन ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी? 36, ए की वैल्यू 12। ठीक है, <coughs> क्या निकालना है? क्षेत्रफल बताना है, एरिया। तो 12, अगर साइड 12 आ गई तो 12 का स्क्वायर कितना होता है? 144। और भाई स्क्वायर तुम्हें ना सबको याद होना चाहिए, सबको ट्रिक सिखा दूंगा, बट 25 तक सबको याद होना चाहिए। ठीक है बच्चे, ये वाला था जिसमें वो नहीं दिया गया, क्या बोलते हैं ये ना, ग्राफ सा नहीं दिया गया। ठीक है, और भाई गलत जैसे मुंह से मैं पढ़ाते पढ़ाते बच्चे निकल जाता है ना, तो कोई नहीं भाई, वैसे तो गलती से निकल जाता है, पर थोड़ा वो कर लेना कि भाई इसने मैं बच्चा कैसे बोल दिया, ऐसे नहीं। ठीक है, तो वैसे तुम सारे मेरे भाई दोस्त सारे ही हो, है ना, पर थोड़ा सा जैसे एक होती है ना टीचर वाली वाइब आ जाती है फिर। चलो भाई, एक दूध, एक दूध व्यापारी पचास रुपये प्रति लीटर के दर से चालीस लीटर दूध खरीदता है। ठीक है भाई, तथा उसमें बारह लीटर पानी मिला देता है, जो कि पानी उसको मुफ्त मिला। यदि वह इस मिश्रण को चालीस रुपये प्रति लीटर की दर से बेचता है तो लाभ कितना प्रतिशत होगा? देखो पहले उसका निकाल लो कितने रुपए का उसको पड़ा। वो पचास रुपये प्रति लीटर दूध लेके आया, कितना? चालीस लीटर। एक लीटर की वैल्यू कितनी थी? एक लीटर पचास रुपये का था, चालीस लीटर कितना हो जाएगा? दो हजार रुपये का।
बिल्कुल सही। अब देखो चालीस लीटर दूध तो उस पर था ही, है ना, उसमें उसने बारह लीटर पानी मिला दिया। अब बना तो ये दूध ही, अब दूध या दूध में पानी मिला देगा, हमारे लिए तो दूध ही है, हमें पता है बेशक पानी मिला है, उसमें हम गिनेंगे तो नहीं पानी कहाँ दूध कहाँ, ठीक है। तो अब उसके पास बावन लीटर का दूध हो गया, जिसको उसने चालीस रुपए प्रति लीटर बेचा, चालीस रुपए प्रति लीटर बेचा और बावन लीटर है, कितना हो जाएगा, चालीस को पचास से करेंगे दो हजार तो आएगा, और चालीस को दो से करेंगे अस्सी आएगा, तो दो हजार ये अस्सी ये दो हजार अस्सी आएगा। मल्टीप्लाई करने की कोई जरूरत नहीं है, मेरी कैलकुलेशन देख भी लोगे ना, धीरे धीरे जैसे क्वेश्चन सॉल्व होते जाएंगे कराते जाऊंगा, सारी कैलकुलेशन आ जाएंगे अपने दिमाग में, ठीक है। कैसे किया, बावन था चालीस था, चालीस पचास चालीस चार इंटू पाँच पता ही है, चालीस इंटू पचास दो हजार आना है, चालीस इंटू दो बचा, चालीस इंटू दो अस्सी, तो दो हजार अस्सी, ठीक है भाई। प्रतिशत लाभ कितना, अस्सी रुपये का लाभ हुआ, कितने पे, दो हजार पे, बिल्कुल सही है। वो कितना आएगा, देखो ये आपको निकाल के बता रहा हूँ, पर परसेंटेज की एक बहुत ही उम्दा तकनीक मेरे को पता है, वो आपको सिखा दूंगा। तो कितना आ जाएगा ये, चार परसेंट, ठीक है भाई, चार परसेंट। चलो ये देखो, ये वही चीज़ थी, इसमें डायग्राम दिया नहीं हुआ था, बट मैं मतलब इक्वेशन दी नहीं हुई थी, मैंने खुद से बनाई। देखो करो इसको, करो भाई, सारे ना वीडियो पॉज करके क्वेश्चन करने हैं, कहीं बैठ के मेरा सॉल्यूशन देख रहे हो भाई, खुद से जब तक नहीं करोगे नहीं हो पाएगा, ठीक है। चलो पहले ब्रैकेट वाले सॉल्व कर लो, छः छः डिवाइड बाय दो कितना आ गया, तीन, ये वाला पूरा आंसर आ गया तीन, इंटू इंटू आएगा, इसे डिवाइड कर लो सॉल्व, छः छः तीन अठारह। भाई इसमें ना इस चीज़ का याद रखना, बोर्ड मास का B O D M A S, पहले ब्रैकेट फिर ऑफ, ऑफ का मतलब मल्टीप्लाई होता है, इसमें ऑफ नहीं दिया गया था, डी फॉर डिवीजन, तो मैंने डिवीजन किया है पहले, फिर मल्टीप्लिकेशन की है, फिर एडिशन, एडिशन सब्ट्रैक्शन तो इसमें थी नहीं, एडिशन थी, ठीक है। अब बोलोगे भाई इसमें सर आपने एडिशन छः पहले कर दी, बेटा पहले यार फिर से निकल गया दोस्त, पहले इसको जो तीन तीन छः है ना इसको सॉल्व करना है, पहले ब्रैकेट सॉल्व करना है, तो ब्रैकेट के अंदर जो भी चीज़ आएगी ना उसको पहले सॉल्व करना है, ठीक है। वह सबसे बड़ी संख्या क्या है जिस जो छिहत्तर तीन सौ दस चार सौ तिरसठ को विभाजित करे, जिससे प्रत्येक स्थिति में शेषफल चार बचे, ठीक है भाई। <clears throat> प्रत्येक स्थिति में शेषफल चार बचना चाहिए। छिहत्तर को छह से करूंगा बहत्तर आएगा, बहत्तर छिक्के नहीं सॉरी <clears throat> बारह छिक्के बहत्तर, चार शेषफल बच जाएगा। तीन सौ दस, तीन सौ तो पूरा पूरा डिवाइड हो जाएगा, देखो आपको पता है तीस अगर डिवाइड होता है छह से तो तीन सौ पूरा पूरा डिवाइड बचेगा, दस बचेगा, दस में एक छः और आ जाएगा, चार बच जाएगा, इसमें बच रहा है।
चार सौ तिरसठ, चार सौ तिरसठ को तोड़ लो भाई, मैं तोड़ के डिवाइड करता हूँ, वो ऐसे बच्चों की तरह करना ये कोई तुक वाली बात नहीं। चार सौ तिरसठ है, मुझे पता है चार सौ बीस सीधे से डिवाइड हो जाएगा, बचेगा कितना तिरालीस, तिरालीस में से बयालीस प्लस एक, बयालीस पूरा पूरा डिवाइड हो जाएगा, एक बचेगा, यहाँ पे एक रिमाइंडर एक बच रहा है, तो ये तो गलत हो जाएगा। ठीक है, शायद अभी सब समझ ना आ रहा हो ये वाला तरीका, ठीक है, काफी को आ भी गया हो। देखो मैं दिखा दूं क्या एक बार, देखो कैसे करना है। जैसे फॉर एग्जांपल चार सौ तिरसठ का देखना हमें कि ये छः से डिवाइड हो रहा है कि नहीं हो रहा, तो <clears throat> सबसे पास वाला नंबर देख लो जो भी आपको याद हो। देखो बयालीस डिवाइड होता है तो 420 भी छः से डिवाइड होगा, सिंपल सी बात है। उसके बाद कितना बच गया, तिरालीस बचा। इस तिरालीस में को भी तोड़ लो, बयालीस प्लस एक, बयालीस पता है पूरा पूरा डिवाइड हो जाएगा, तो एक रिमाइंडर बचेगा। ऐसे निकाल रहा हूँ, ठीक है। ये आगे और जैसे मैं करके दिखाऊँ ना आपको, और बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से आइडिया लग जाएगा आपको। ठीक है भाई, चलें आगे। ये बात क्लियर। नौ से देखो, <clears throat> नौ से देखो, नौ से तो रिमाइंडर निकालना बहुत सिंपल है। अगर निकालना है नौ, नौ से रिमाइंडर, सारे डिजिट्स का सम कर दो, सारे डिजिट्स का सम कर दो जब तक वो सिंगल डिजिट में ना आ जाए। देखो सात और छः तेरह, तेरह का फिर सम कर दो, मतलब फिर से जोड़ दो चार, तो अगर आप छिहत्तर को नौ से डिवाइड करोगे चार रिमाइंडर आएगा, निकाल के देखो। तीन सौ दस, तीन प्लस एक प्लस जीरो चार, चार रिमाइंडर, चार प्लस छः प्लस तीन, छः प्लस चार दस, दस और तीन तेरह, फिर से जोड़ दो, अगर डबल डिजिट में आ रहा है तो फिर से जोड़ दो चार। देखो चार रिमाइंडर, चार रिमाइंडर, चार रिमाइंडर, तो चार रिमाइंडर तो बोला है, बिल्कुल सही है। पर अब इसमें एक दिक्कत ये कर दोगे आप लोग कि इसमें बोला है सबसे प्रत्येक स्थिति में शेषफल सबसे बड़ी संख्या, तो अगर नौ से हो रही तीन तो वैसी कट जाएगी, तीन तो वैसी कट जाएगी, और <clears throat> बारह से करके देख लेते हैं, बारह से देखो छिहत्तर तो सीधे सीधे जाएगा, उसके बाद तीन सौ दस को करना है ना, तो तीन सौ पूरा पूरा डिवाइड हो जाएगा बारह से, बिल्कुल हो जाएगा। कैसे, दो सौ चालीस और साठ, दस और बचेगा, दस तो as it as it is remainder आ जाएगा, तो ये भी कट जाएगा, तो नौ ही इसका करेक्ट आंसर है। ठीक है भाई। कई पुरुष एक होटल में गए थे तथा प्रत्येक ने उतने ही रुपए खर्च किए जितने पुरुष थे, मतलब कि फॉर एग्जांपल पांच बंदे गए तो उतने ही रुपए खर्च किए जितने बंदे थे हर बंदे ने। लाइक पांच बंदे गए, आप पांच दोस्त गए, ठीक है, तो सबने पांच पांच रुपए मिलाए तो पच्चीस रुपए का सामान लिया, ऐसे बोला हुआ है, ठीक है। तो टोटल खर्चा कितना हुआ, पच्चीस रुपए का हुआ। तो वैसे इसमें बोला कि टोटल खर्चा सत्रह हजार चार सौ चौबीस रुपए का हुआ, तो बताओ बंदे कितने रहे। अब देखो बच्चों <clears throat> दोस्तों, देखो मैंने क्या किया, पाँच बंदे गए थे तुम, है ना, और पाँच पाँच रुपए का सामान लिया तो पच्चीस रुपये बेसिकली स्क्वायर ही तो हुआ है। अगर आप एक्स बंदे गए हो और एक्स ही खर्चा करेगा हर एक बंदा तो एक्स स्क्वायर ही तो हो जाएगा। बिल्कुल सही है। मतलब कि आपको बेसिकली x इंटू एक्स क्या दिया हुआ है, सत्रह हजार चार सौ चौबीस दिया हुआ है। मतलब आपको एक्स स्क्वायर सत्रह हजार चार सौ चौबीस दिया हुआ है, आपको एक्स निकालना है, स्क्वायर रूट चढ़ेगा, है ना। अब देखो <clears throat> आपको सौ से ऊपर वाले नंबर का स्क्वायर निकालना बताता हूं, इतना भी डिटेल में नहीं बता पाऊंगा, पर सुनो। फॉर एग्जाम्पल एक सौ दो का स्क्वायर निकालना है, ये सौ से कितना बड़ा है, दो बड़ा है, सौ से कितना बड़ा है, दो बड़ा है, इसमें दो जोड़ दो, कितना आया एक सौ चार। आखिरी में हमेशा दो स्पेस, सॉरी आखिरी में दो स्पेस के लिए जगह छोड़नी है, छोड़नी नहीं है, बताऊं क्या करना है। दो का स्क्वायर कितना होता है, चार, दो का स्क्वायर होता है चार, पर ये सिंगल डिजिट है, इसको डबल डिजिट में बना के लिखना है, तो जीरो चार लिखोगे, तो जीरो चार निकाल के देखो एक सौ दो का स्क्वायर यही मिलेगा। और देखो एक सौ छह का स्क्वायर निकालना है, छह से कितना बड़ा है, सॉरी सौ से कितना बड़ा है, छह बड़ा है, तो छह जोड़ दो इसमें, एक सौ बारह, लास्ट में दो जगह, छह का स्क्वायर छत्तीस, थर्टी सिक्स डबल डिजिट में आया ही है, थर्टी सिक्स एज it is लिख दो, तो ग्यारह हजार दो सौ छत्तीस एक सौ छह का स्क्वायर। फॉर एग्जाम्पल एक सौ, इसको काट दो अभी ये इसमें, चलो फॉर एग्जाम्पल एक सौ बारह का निकालना है, सौ से कितना बड़ा है, बारह बड़ा है, तो बारह जोड़ दो, एक सौ चौबीस, दो जगह छोड़नी है। अब देखो बारह का स्क्वायर तो एक सौ चवालीस आता है, आता है, पर यहाँ जगह तो दो ही है, तो इस एक को यहाँ शिफ्ट कर दो और यहाँ चार चार लिखो। अब इसको जोड़ दो, चार चार पाँच दो एक, निकाल के देखो यही आएगा। <clears throat> क्लियर है बात? चलो अब देखो ये निकालना है सत्रह हजार चार सौ चौबीस, बानवे का तो आएगा नहीं क्योंकि दस का स्क्वायर कितना होता है, दस का, सौ का स्क्वायर दस हजार होता है, दस हजार से बड़ा ही है, ये तो कट जाएगा। एक सौ दो का भी नहीं आएगा, एक सौ दो का तो हमने निकाल के देख लिया कितना आ रहा था, ये दस हजार चार सौ चार आ रहा था। अब बचे एक सौ बाईस और एक सौ बत्तीस। अब इसको छोड़ के अभी और आइडिया लगाना, देखो एक सौ बीस, अगर मैं आपसे एक सौ बीस का स्क्वायर निकालूं तो बारह का कितना स्क्वायर होता है, एक सौ चवालीस, तो एक सौ बीस का स्क्वायर ही आएगा। और एक सौ तीस का स्क्वायर कितना आएगा, एक छः नौ जीरो जीरो, बेसिकली तेरह का स्क्वायर करके डबल जीरो लगानी है, ठीक है। तो सोलह हजार नौ सौ, ये सोलह हजार नौ सौ से बड़ा ही है, है बड़ा, तो इसका आंसर क्या होगा, यही होगा, ठीक है, ये ऑप्शन से होगा। पर अगर इसका निकालना होता कैसे निकालते, देखो 132 100 से कितना बड़ा है, 32 बड़ा है, 32 जोड़ देंगे, कितना है 164, 32 का स्क्वायर 1024। आप में से आपको निकालना पड़ेगा, बट मैं इसको आपकी सारी की सारी चीज़ सिखा दूंगा। 1024 मेरे को सारे स्क्वायर याद है, कितने भी पूछो, चाहे 236 का पूछ लो, चाहे 424 का, 536 का, कोई सा भी स्क्वायर सारे निकालने आते हैं। 4 2 4 7 1, ये आ गया ना बच्चे, आ गया नहीं तो सत ये आ गया अभी, ठीक है। चलो भाई 15वां क्वेश्चन, एक रेलगाड़ी मुंबई से 3 बजे अपराह मतलब पीएम शायद है ना, <clears throat> पीएम पर शुरू होती है, 35 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से अहमदाबाद की ओर चलती है। दूसरी रेलगाड़ी अहमदाबाद से 5 बजे शुरू होती है और मुंबई की तरफ 45 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से चलती है। यदि मुंबई तथा अहमदाबाद के बीच में 390 किलोमीटर दूरी है तो ये बताना रेलगाड़ी कितने बजे मिलेंगी। देखो ये मुंबई, ये अहमदाबाद, ये जो रेलगाड़ी आएगी 35 की स्पीड से आएगी, ये रेलगाड़ी 45 की स्पीड से आएगी, पर ये 3 बजे चल पड़ी, ये 5 बजे चली है। कभी भी ऐसा होना कि ये 3 बजे चली है, ये 5 बजे चली है, और इसका बीच का डिस्टेंस कितना, 390 किलोमीटर। तो पहले दोनों टाइम सेम कर लो, रटवा नहीं रहा। क्या करना है, जब ये अहमदाबाद वाली ट्रेन चलेगी तो ये भी तो पता होना चाहिए कि ये जो मुंबई की ट्रेन जो तीन बजे तीन बजे से चल चुकी है, ये कहाँ तक पहुंच चुकी होगी, है ना। तो देखो ये मैंने मान लिया 5 बजे तक यहाँ आ गई होगी ये ट्रेन चल के, 5 बजे तक। एक घंटे में इसकी स्पीड कितनी है, 35 किलोमीटर प्रति घंटा। इसका मतलब क्या, एक घंटे में 35 किलोमीटर, एक घंटे में 35 किलोमीटर, 2 घंटे में 70 किलोमीटर। बात क्लियर, 70 किलोमीटर। डिस्टेंस बचा कितना, 320 किलोमीटर। ठीक है, 5 बजे जब यहां से अहमदाबाद से ट्रेन चली और जो मुंबई से ट्रेन चलती हुई आ रही थी, उनमें दोनों में बीच में दूरी कितनी बची हुई है, 320 किलोमीटर। अब देखो ये बताओ, अगर आप यहां से भाग रहे हो इस गली कोने से और आपका दोस्त गिल्लू इस गली इस गली कोने से भाग रहा है और दोनों भागते हुए एक दूसरी तरफ आओगे तो डिस्टेंस आप यहाँ से डिस्टेंस कवर करोगे, ये यहाँ से डिस्टेंस कवर करेगी और यहाँ मिल जाओगे। और <clears throat> और अल्टीमेटली आप लोगों ने पूरी गली तो भाग ली, आपने इतनी भागी, इसने गिल्लू ने इतनी भागी, अल्टीमेटली आप लोगों ने पूरी गली भाग ली, ठीक है। और स्पीड आपकी ऐड हो जाएगी। स्पीड ऐड क्यों होगी? जितने समय में आप यहाँ से यहाँ आ रहे होगे उतने ही समय में वो यहाँ से यहाँ आ गया होगा, ठीक है। इसे कहते हैं रिलेटिव स्पीड, इसे कहते हैं, और बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं पर अभी एक बेसिक कंसेप्ट समझा रहा हूं आपको, है ना, ठीक है। अब ये यहां से यहां, ये यहां से यहां, 35 की स्पीड ये, 45 की स्पीड ये, दोनों की जुड़ जाएगी स्पीड कितनी, 70 किलोमीटर। मतलब कि ये यहाँ से आ रही होगी 35 की स्पीड से, ये यहाँ से 45 की स्पीड से आ रही होगी, ठीक है। डिस्टेंस कितना, distance 320, relative speed, relative speed कितनी, 70 किलोमीटर, 70 ही हुई ना, सत्तर सॉरी 80 किलोमीटर है ना, 80 किलोमीटर। तो कितना लगेंगे, 4 घंटे, है ना। ये देखो ती, 320 किलोमीटर था, ये किलोमीटर प्रति घंटा था, तो किलोमीटर से किलोमीटर और ये प्रति घंटा तो ऊपर चल जाएगा, तो ये 4 घंटे, तो ये 4 घंटे में मिल जाएंगे, ठीक है, 4 घंटे में मिल जाएंगे। तो 5 बजे के बाद 4 घंटे और कितने, 9 घंटे। अब इसका मतलब ये नहीं है कि ये जो मुंबई वाली ट्रेन है 9 बजे तक यहाँ पहुंच जाएगी, नहीं, कहीं बीच में यहाँ पहुंची होगी और उसी टाइम पे ये यहाँ मिल गई होगी, मतलब दोनों आमने सामने आ गई होंगे, इसका मतलब ये है, ठीक है। इसका मान बताओ भाई, मान बताओ इसका। पहले ब्रैकेट देखो, सबसे सबसे छोटा छोटा ब्रैकेट ये अंदर वाला है, पहले इसको सॉल्व करो। तीन माइनस तीन माइनस, देखो माइनस तीन माइनस छः माइनस नौ, या फिर तीन माइनस तीन से काट, तीन से काट दो, कितना बचा माइनस छः। क्योंकि इसके बाहर माइनस है तो क्या हो जाएगा, प्लस छः, तीन प्लस छः कितना नौ, इधर बाहर माइनस है तो चार, कितना आ जाएगा माइनस पाँच, है ना, ठीक है। यहाँ बाहर माइनस है तो माइनस माइनस प्लस प्लस दस हो जाएगा। भाई तुम सॉल्व कर रहे हो कि साथ में नहीं कर रहे मुझे नहीं पता, जो कर रहा है प्लीज कमेंट करके बताओ। <clears throat> बेटा तो यार क्या बोलता हूँ दोस्तों, इसमें ना ये ग्राफ आना था, इसमें ना मेंशन नहीं किया हुआ, ठीक है, इसको छोड़ दो, ठीक है। एक ठोस बेलन, बेलन क्या होता है, सिलेंडर होता है, सिलेंडर को पिघलाकर एक उसकी त्रिज्या, त्रिज्या मतलब रेडियस, रेडियस <clears throat> 44, भाई त्रिज्या मेरे को भी नहीं पता था, मैंने अभी सीखा है ये, ठीक है। त्रिज्या 44 सेंटीमीटर मतलब रेडियस 44 सेंटीमीटर तथा इसकी ऊंचाई 14 सेंटीमीटर, तो उसकी जो हाइट है वो 14 सेंटीमीटर है। इसको यदि घन की भुजा 11 सेंटीमीटर बेसिकली क्या किया, क्या किया गया, क्या किया गया, देखो I have the tools, don't worry.
ठीक है, देखो ये था, ये सिलेंडर था, इसको पिघला के, इसको पिघला के हमने <clears throat> क्यूब इसमें है नहीं यार। <clears throat> ठीक है छोड़ो, क्यूब है ही नहीं तो इसमें क्यूब तुम तुम्हें पता ही ना कैसा होता है क्यूब, लो यार क्यूब ऐसा कुछ होता है, है ना। तो इसकी जो ये रेडियस दी हुई है कितनी दी हुई है, चवालीस सेंटीमीटर। जो इसकी हाइट दी हुई है ये कितनी दी हुई है, चौदह सेंटीमीटर। इसको पिघला के क्यूब बनाया गया। तो किसी भी चीज़ को अगर आप आपके एक बर्तन में, एक गिलास में पानी है, आप उसको अगर किसी दूसरे बर्तन में बदलोगे, चेंज करोगे, मतलब उलट दोगे, तो पानी तो सेम ही रहेगा, पानी में कोई चेंज तो नहीं आएगा, पानी सेम ही रहेगा। तो वैसी वॉल्यूम जिस चीज़ से जो चीज़ बनी हुई है उसको अगर पिघला दिया तो वही चीज़ तो, अगर उसको पिघला के और कुछ चीज़ बना दी गई तो वही चीज़ तो रहेगी। ठीक है, इसकी भुजा कितनी दी हुई है, ग्यारह दी हुई है। ठीक है, बेसिकली वॉल्यूम दोनों की वॉल्यूम इक्वल रखना है एंड आपको आंसर मिल जाएगा। सिलेंडर की वॉल्यूम बताओ भाई, पाई आर स्क्वायर एच, हिचकी आ रही है यार, सॉरी। और काफी सारे क्यूब्स निकले हैं क्योंकि छोटा क्यूब बनाया है तो काफी सारे क्यूब्स निकले हैं, इसलिए एन लगाएंगे। एक बड़ा लोहे का पीस लेके आओगे और उसमें से सिक्के बनाओगे तो काफी सारे सिक्के निकलेंगे। एक सिक्के की वॉल्यूम बता देंगे, फॉर एग्जांपल मैंने एक क्यूब की वॉल्यूम लिख दी और कितने सारों की कैसे एन लिख देंगे ना कि भाई इतने सारे बने होंगे। ठीक है, तो ये ग्यारह से चार, ये ग्यारह से चार, ये ग्यारह से दो और ये सात से दो, तो चार चार चौके सोलह और सोलह दूनी बत्तीस, बत्तीस दूनी चौसठ। ठीक है भाई, चौसठ आ जाएगा इसका आंसर। एक्स वाई से चालीस प्रतिशत अधिक है, एक्स वाई से चालीस प्रतिशत अधिक है, मतलब अगर ये दस है तो ये चौदह होगा। एक्स वाई से चालीस प्रतिशत अधिक है, बिल्कुल सही है। तो वाई के अंक एक्स के अंकों से कितने प्रतिशत कम हैं? किससे कम पूछिए, एक्स से। नीचे क्या आएगा, एक्स आएगा। काफी सारी कंफ्यूज, अगर इंग्लिश में लिखा होता, इंग्लिश में लिखा होता then how much less marks Y, how much less percentage marks Y got than X, मतलब कि देन के बाद जो आएगी जिसमें एक्स पूछा हुआ है, शायद मुझे इंग्लिश ढंग से फॉर्म करनी ना आई हो, तो जिसके कंपैरिजन में पूछा है ना वो नीचे आएगा। ठीक है, एक्स के कंपैरिजन में पूछा एक्स नीचे आएगा। कितना कम है भाई, वाई चार कम है। परसेंटेज निकाल लिए इंटू में सौ करेंगे। ठीक है, अगर मैं सीधा करना चाहूँ ना, मैं ऐसे करता हूँ, देखो आपको दिखाऊं, ये दो दो बटे सात और दो बटे सात को <clears throat> दो बटे सात होता है अट्ठाईस पॉइंट पाँच सात परसेंट, पाँच छः परसेंट होता है बेसिकली, आगे चलता रहता है, पर ये होता है। देखो ये मैंने इस फ्रैक्शन की, हर फ्रैक्शन की वैल्यू होती है, वो आपको मैं याद करवा दूंगा एक बार जिस भी किसी भी क्लास में, उसमें फिर आपको परसेंटेज निकालने कोई प्रॉब्लम, चाहे वो एक बटे सोलह हो, चाहे वो एक बटे पाँच हो, एक बटे चार हो, एक बटे तीन हो, ये सारे फ्रैक्शन याद हो जाएंगे। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं लिख दूं आपकी ग्यारह पॉइंट ग्यारह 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 परसेंटेज, ये कितनी वैल्यू होती है इसकी बताओ, पता है किसी को? एक बटे नौ। ये याद करने वाली चीज़ है। नौ पॉइंट जीरो नौ जीरो नौ जीरो नौ, इसकी वैल्यू एक बटे ग्यारह। बारह पॉइंट पाँच परसेंट कितना होता है फ्रैक्शंस में? एक बटे आठ, है ना। बहुत सारी चीज़ें आपको सिखानी है मेरे को, ठीक है। ये क्या हो गया इसमें भी देखो बच्चे, वो दोस्तों इसमें वो दी नहीं हुई थी यार, जो मेरे से बच्चे बोल रहे भाई बुरा मत मान जाना कोई, ठीक है, गलती से निकल जाता है। और वही है ना, फिर मैं बता रहा हूँ टीचर वाली वाइब आ जाती है तो इसलिए, ठीक है। चलो इसमें क्या बोला हुआ है, सी वन में काम करने वाले अधिकारियों की संख्या सी फाइव में काम करने वाले अधिकारियों की संख्या कितना प्रतिशत है? तो सी वन में काम, ये मैंने खुद से बना दिया, सी वन में अस्सी बंदे काम कर रहे हैं, सी फाइव में अस्सी, दो सौ बंदे काम कर रहे हैं, तो अस्सी कितना परसेंट है दो सौ का? देखो अगर मैं आपसे पूछूं सौ का बीस कित, अगर सौ का सौ आपके सौ रुपये हैं, उसमें से मैंने आपसे बीस रुपये ले लिए तो कितना परसेंटेज ले लिया? बीस परसेंट। अगर सौ आपके सौ रुपये हैं उसमें से मैंने पचास रुपये ले लिए तो कितना परसेंटेज ले लिया? पचास परसेंट। तो वैसे अगर मैं आपके पास दो सौ रुपये हैं और दो सौ में से अगर मैं आपका बीस रुपये लूँगा तो कितने ले लिया? दस परसेंट ले लिया, है ना। मतलब बेसिकली आधा ही तो कर दिया। तो अगर देखो सीधा निकालना है परसेंटेज आप निकाल दोगे, पर इसको और ईजी करूँ, दो से काट दो चालीस और सौ, तो सौ से परसेंटेज क्या होती है बेसिकली हर हंड्रेड पे ना, हंड्रेड पे चालीस तो चालीस परसेंट। बहुत सारे तरीके हैं यार मेरे पास, बहुत ज़्यादा तरीके हैं, ये आपको एक तरीका बताया, ठीक है। तो दोस्तों ये खत्म हो चुकी है मैथ्स और रीजनिंग। अगर आप बोलो इंग्लिश, इंग्लिश भी मैं बहुत अच्छे तरीके से करवा सकता हूँ, अगर आप चाहो तो हिंदी भी करवा दूंगा यार फिर, पर वही ना यार रिस्पॉन्स नहीं मिलता आप लोगों की साइड से, इतने काफ़ी सारे लोग देखते नहीं हैं, कुछ कुछ आधे देख के छोड़ देते हैं, बस ये चीज़ रहती है, ठीक है। टी टूटलर देखो एक बार देख ही लो, बस दो ही क्वेश्चन एक बार देख लो, मैंने पीडीएफ काट रखी है, आपको मिल जाएगी उस पर, टेलीग्राम में मिल जाएगी। टी टूटलर, टी टूटलर, टी टूटलर का मतलब बेसिकली होता है जो कि जो दिखावा करता हो, है ना, जो बनावटी हो, वो होता है। तो टी टूटलर का मतलब कॉस्मेटिक बनावटी हो गया, स्पेशियस भी वही होता है, ऑस्टेंसिव भी वो होता है जो कि दिखावटी करता है।
अपोजिट पूछा तो real. I go to toilet, will I go to toilet गलत सवाल है। हैव, शुड, जब भी परमिशन मांगते हैं मोस्ट ऑफ द केसेस में हम यूज करते हैं may I go to toilet, ये आपको पता ही होगा, ये तो आप कर ही दोगे, ठीक है भाई दोस्तों। तो ये जो पीडीएफ है ना, ये आप लोगों को मिल जाएगी कहाँ पे, टेलीग्राम पे मिल जाएगी। और टेलीग्राम ज्वाइन करना ना भूलें। और जिसने भी क्लास यहाँ तक देखी है वो भाई कमेंट करके बताना कि हाँ सर हमने पूरी देखी है। और जो भी सवाल अच्छा लगा हो, जो भी कोई ट्रिक अच्छी लगी हो, कोई चीज़ सीखनी हो, वो एक बार कमेंट करके बता देना, वो ज़रूर आपको सिखा दी जाएगी, ठीक है दोस्तों। तो करें यहाँ पे वीडियो ख़त्म, आपसे मिलते हैं अगली क्लास में। और भाई NIOS वाली जो, जो हर साल के 100 क्वेश्चंस हैं जो प्रीवियस ईयर है, वो भी करवाने का ट्राई ज़रूर है और वो करवाएंगे, उसकी चिंता मत लो, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, आपसे मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, राम राम, सारे रहो खुश और हो जाओ आबाद। Thank you so much.